इस बार क्रिश फोर में क्या क्या चेंजिस देखने को मिलेंगे क्या फाइनली कोई मिल गया के बाद क्रिश फोर से होने जा रही है जादू की वापसी नमस्कार दोस्तों मैं गरिमा सिंग आपका दिल से स्वागत है हमारे चैनल वालिगराद स्टूडियोज की एक और नई वीडियो में सबसे पहले तो राकेश रौशन जी से हमारा एक सवाल है कि जादू कहा है 2003 में इस फ्रेंचाइजी की शुरुआत हुई थी जब हमें जादू देखने को मेरा एक तूर गरह से जीवधाती पर आता है जो नीले रंका है जिसका नाम सब जादू रखते हैं वो शरीर में बड़े लेकिन उम्र में छोटे रोहित को असीन शक्तिया देता है जिसके बाद वो गजब कर डांस करने लगता है उसकी मसल्स बन जाती है गजब की फाइट करता है जिसके बाद बड़ी ही बेदर्दी से उस एलियन को वापस उसके ग्रह बेच बेच दिया जाता है जिसके बाद एक पार भी नहीं बुलाए गया हाला कि जब 2006 में इसका सीक्वल आया तो रोही तकने पापा के पुराने कम्प्यूटर के थो उससे संपर करने की कोशिश करता है और दूर आसमान में कहीं जादू का इस पेश शिप भी नज़र आता है लेकिन उसके बाद इसका थर्ड पार्ट भी आया लेकिन उसमें भी जादू का कोई अता पता नहीं था तो फाइनली इसका फूर्थ पार्ट आ रहा है फूर्थ नहीं फूर्थ और फिर दोनों साथ में लेकर आ रहे हैं राकेश रोशन तो एक लीस इस बार तो जादू की वापसी होनी चाले क्योंकि इस बात से ना आप इंकार कर सकते हैं और ना ही राकेश रोशन जी कि कोई मिल गया जब फिल्म आई थी जितना इंपोर्टेंट रोल धितिक रोशन का था उतना ही इंपोर्टेंट रोल था जादू का क्योंकि जादू के आने से पहले, हालांकि रितिक रोशन की बहती एक्टिंग ने सब को बादे रखा था, काफी कॉमेडी भी थी फिल्म में, लेकिन जादू के आने के बादे तो फिल्म में मसाला आता है, जब ट्विस्ट आता है, तो इतने इंपोर्टेंट रोल को कोई कैस जादू अपने ग्रह से आता है, और जहां इस बार कहा भी जा रहा है कि फिल्म की कहानी में भी राकेश रोशन चेंजिस कर रहे हैं, क्योंकि इन दिनों जो कोरोना वाइरस की वज़े से पूरे विश्व भर में तहल का मचा हुआ है, और दुनिया नस्ठ होने तक की बात क बात के हदी गई तो ऐसी में राकेश रोशन इस फिल्म की कहानी में चेंजिस कर रहे हैं, तो वो ये भी चेंजिस कर सकते हैं कि पूरी दुनिया खत्म होने वाली है, और जादू अपने ग्रह से आता है, और पूरी श्रिष्टी को बचाता है, ये आइडिय काफे एकसाइ फेंटेस्टिक फोर और ट्रांस्फोरमस में देखा था, वो फिल्मे भी काफी ब्लॉपबस्टर लिट थी, या फिर कुछ ऐसा करें कि कि आपने कृष्ट्री में देखा कि उसके बेटे ने भी जन्म ले लिया है और उसमें भी शक्तिया है तो क्यों ना बाप बेटे की जोड़ी मिलकर पूरी दुनिया को बचा है क्योंकि ऐसा कॉंसेट आज तक किसी फिल्म में भी नहीं लिया गया हाला कि कार्टूनिस्ट फिल्म में ऐसा देखने को मिला है जो हाल ही में रिलीस हुई थी दे लॉयन किंग जिसमें शारुख खान ने भी वोईस ओवर दिया था तो इस तरह से आप बच्चों का ध्यान भी अपनी और काफी जादा खीच सकते हैं क्योंकि बच्चे इन चीजों से काफी जादा एट्रेक्ट होते हैं साथ ही साथ एक और भी शिकायत है कि प्लीज क्रिश की ड्रेस बदल दीजी हमने कितने सारे सूपर हीरो देखे हैं सबसे बुरी ड्रेस हमें क्रिश की लगती है अब क्रिश को लड़ना होता है, दोडना होता है, भाबना होता है, कलाबाजय खाने होती है न जाने कितनी बार उस लबादे से अपना क्रिश गिरता-फिरता बचा karşाऊगा दूसरा इतनी गर्मिया पढ़ती है, मुंबली मिली वो अपनी पत्नी नानी प्रियंका के साथ और बच्चे के साथ रहता है, तो उसे हुमिडिटी नहीं होगी, प्लीज यार उसकी ड्रेस बदल दीजिए, इतने हमने मार्वल के सूपर हीरो दे के कितनी बहतरी ड्रेसे बना तो कुछ अच्छी से युनीक सी ड्रेस इस बार राकेश रॉषन ला सकते हैं, और यह भी सभी जानते हैं, कि जो भी सूपर हीरो वाली फिल्में बॉलिवुड में बनती हैं, कहीं न तहीं होलिवुड से प्रेड़ना ली जाती है, तो हमारा यही कहना है कि राकेश रॉष कि इस पार आप किसी कौपी करने वाले हैं, पहली फिल्म में आपने स्पील बर्ड का आइडिया लिया, डूसरी फिल्म में आपका विलन बविश्य में देखने वाली मशीन बना बेठा, इसे भी दो तीम से जादा हॉलिवुड फिल्मों में देखा जा चुका है, तीसरी में आपने कमाली कर दिया, आप म्यूटेंट लिया है, अब एक्समेन मुल्वरीन का कॉंसिप्ट कहां फित होता है एक सोलो सूपर हीरो वाले काल में, कोशिश करिए कि इसे बैटमेन सीरीज की फिल्मों जैसा बनाएं, जहां बहुत जादा वीजूल एफेक्ट की ज़रूरत नहीं, बैटमेन सीरीज में क्रिस्टोफर नोलन दे फिल्में बनाएं, कुछ वैसा वैसा, अगर व्यसकों को नही दोस्तों, ये जतना भी आइडिया, जितनी भी बात हैं, हमने आपको बताई, क्या आप थी छीजों से सहमत है, कितनी बातों से सहमत है और इसमें और क्या अच्छे चेंजिस किये जा सकते हैं स्टोरी को और इंट्रिस्टिंग बनाने के लिए आपके भी दिमाग में कुछ आयास तो जरूर होंगे तीन-तीन फिल्में इसकी आप भी देख चुके हैं कहां से आते हैं ये एलियंस, हमारे बीच क्या रहते हैं एलियंस, कितने प्रकार के होते हैं ये एलियंस नमस्कार दोस्तो, मेरा नाम है गरिमा तोवर, आपका दिल से स्वागत है हमारे चैनल बॉलिग्रादे स्टूडियो की एक और नई वीडियो में रितिक रोशन के करियर की सबसे एहम फ्रेंचाइजी क्रिश की चोथी किस्त का इंतजार उनके फैंस को बेसबरी से है क्रिश फोर की तैयारियों को लेकर अक्सर खबरे आती है जिन से पता चलता है कि निर्देशक राकेश रोशन अपने राइटर्स के साथ चौथी किस्त को दमदार बनाने में जुटे है इसी क्रम में अब एक ऐसे किरदार की वापसी की बात सामने आई है जिसकी वज़े से ये फ्रेंचाइजी शुरू हुई थी ये किरदार है जादू जी हाँ वही एलियन जिसकी शक्तियों ने मंदबुद्धी रोहित महरा को स्मार्ट मेधावी और शक्तिशाली वग्यानिक में बदल दिया था राकेश रोशन क्रिश फोर में एलियन जादू को वापस लाने पर विचार कर रहे हैं इस आइडिया को लगबग लॉक कर दिया गया है कि 17 साल बाद फिल्म की काहनी में जादू की वापसी होगी जादू एक एलियन है जो नीले रंका है और उसके पास सूपर पावर्स है इस फ्रेंचाइजी की पहली फिल्म कोई मिल गया में दिखाया गया था कि संयोग वश धर्ती से संपर्क होने के बाद एलियन यहां आता है बोला बाला रोहित उसे चिपा कर रखता है और धीरे धीरे एलियन रोहित को शक्तिया देता है अब अगर बात करें कि क्या एलियन्स हमारे बीच में ही रहते हैं तो आपको बता दें कि एलियन्स हमारे बीच अद्रश्य तोर पर मौजूद हैं उनकी नजर लगातार हम सबी पर हैं और भविश्य में वो समय भी आएगा जब ये एलियन्स मानवों से इंटरब्रेडिंग कर सकते हैं जिससे नई सूपर ह्यूमन प्रजाती सामने आएगी सुनने में ये बात आपको बेतुकी और बेसिर पैर की जरूर लग रही होगी लेकिन इसे कहने वाला आक्सफोर्ड का जाना माना विग्यानिक है इनफेक्ट उन्होंने अपनी नई किताब में ये दावा करके विग्यानिक जगत में तहल का मचाया हुआ है बलकि उनकी तो प जत्वी के खत्म होने का संकट सामने आएगा तब एलियन्स के जरीए इंटर ब्रीडिंग से उत्पन प्रजाती इस दुनिया को बचाएगी और जिस शक्स ने ये किताब लिखी है उनका नाम है डॉक्टर यांग एच चैई डॉक्टर चैई ऑक्सफोर्ड और उससे परे वेग्यानिक जगत में जाना माना नाम है डॉक्टर यांग ऑक्सफोर्ड औरियन्टल इंस्टिट्उट में प्रोफेसर है वो वेग्यानिक लैक्चर्स के जरीए अपनी बात कहते रहते हैं पिछले कई सालों से वो ये बात कह रहे हैं लेकिन अब उन्होंने अपने को अनुबाद हुआ है उनका ये कहना है कि प्रित्वी और यहाँ पर मौझूद मानव प्रजाती संकट में है एलियंस हम पर लगातार नज़र रखे हुए हैं वो नहीं चाहते हैं कि प्रित्वी और इस पर मौझूद अपर प्रजातीयों का विद्वन्श हो ुब कि एक मीटिंग में भी दोराई गई मेटी इंटरनेशनल मीटिंग में कुछ विग्यानिकों ने कहा कि एलियन्स हमसे कई अधिक चालाग हैं वो जान बूच कर खुद को इंसानों से दूर रखना चाते हैं उन्हें शायद लगता है कि सच्चाई जानने के बाद इंसानों का हर गतिवीदी पर नजर रखे हुए हैं शायद वो भी प्रत्वी में कोई उथल पुथल नहीं करना चाहते दर असल 1950 के बाद से ही पैरिस में हर दूसरे साल मेसेजिंग एक्स्टर टेरेस्ट्रियल इंटेलिजेंस की मीटिंग होती है जिसमें इस बारे में शोध कर रहे व नुक्लियर हतियारों और अन्या बड़ी दिक्कतों से गुजर रही है वो यह भी कहते हैं कि हो सकता है कि जब प्रत्वी से मानव सभ्यता खत्म होने की कगार पर हो तब एलियंस यहां अपने हाइब्रीड प्रोजेक्ट की शुरुवात करें किताब में यह तर्क भी दिया चोटे कदके और लंबे पतले और साप जैसी आँखो वाले और कीडे मकोडो सरीखे एलियंस उनका कहना है कि सबसे उंचे क्रम में कीडे सरीखे एलियंस सबसे उपर होते हैं जो अपनी निचली रैंक को ओडर देते हैं उनका ये भी मानना है कि सभी एलियंस हाइब्रीड प्रोजेक्ट पर काम कर रहे हैं पिछले कई दशकों से प्रत्वी के वायू मंडल में उड़ती हुई अजीब गरीब उड़न तश्तरी नुमा चीजे देखी जाती रही हैं वाशिंग्टन टाइम्स ने हाल ही में इस बारे में एक रिपोर्ट प्रकाशित की थी जिसमें कहा गया कि कई बार मिलिटरी के खासे अनुभवी और प्रशिक्षित पाइलेट्स ने ऐसी तेजी से उड़ती हुई गोलाकार चीजों को देखने का दावा किया है जिने कतई हलके में नहीं लिया जा सकता सबने इसके बारे में अलग-अलग तरीके से बताया कुछ ने इसे घ अर्सों से एलियन के तलाश कर रहा है कभी उसकी तलाश के लिए दूरबीन की मदद ली जाती है तो कभी अंतरिक्ष में दूरबीन और यान भेज कर उसे तलाशा जाता रहा है बहुत दिनों से धर्ती से रेडियो तरंगे भी भेजी जा रही है इनफेक्ट नासा और दूसरी बड़ी स्पेस एजेंसियों का मानना है कि मंगल पर पहले जीवन था उनका ये भी कहना है कि हमारे इसी सौर मंडल से ही आते हैं एलियन्स नासा के ग्रह विज्ञान विभाग का कहना है कि सौर मंडल में चार जगहों पर संभावित जीवन हो साथ इन सभी चीजों को भी इंकल्यूड करके फिल्म में दिखाया जाएगा क्योंकि जब से गे महामारी शुरू हुई है तभी से क्रिश फोर की स्क्रिप्ट में काफी चेंजिस किये जा रहे हैं जिसके साथ इस बार ये दिखाने का भी दावा किया गया था कि प्रित्व हैं इस बारे में क्या आपको भी इन सभी बातों पर भरोसा है रिद्टिक रोशन के करियर की सबसे एहम फ्रंचाइजी क्रिश की चौती किस्त का इंतजार पैन बड़ी बेताबी से कर रहे हैं क्रिश फोर की तैयारियों को लेकर अकसर खबरे आती हैं जिससे पता चलता है की निर्देशक राकेश रोशन अपने राइटर के साथ चौती किस्त को बड़ा दमदार बनाने में जुटे हैं इसी करम में एक ऐसे एहम किरदार की वापसी की बात सामने आई है जिसकी वज़ा से ये फ्रेंचाइजी शुरू हुई थी ये किरदार है जादू जी हाँ व जादू की वापसी होगी वैसे भी क्रिष थरी में रोहित महरा की डेथ हो चुकी है लिहाजब जादू को फिर से बुलाने का ये पौफेक्ट समय होगा जादू की वापसी को बहतर सतर पर दिखाने की तैयारी चल रही है रखता है और धीरे धीरे एलियन रोहित को शक्तियां देता है कोई मिल गया में जादू का किरदार इंदरवर्धन पुरोहित ने निभाया था जो बॉने कद के कलाकार थे 2014 में उनकी देथ हो चुकी है जादू के कॉस्ट्यूम ऑस्टेलियन आर्टिस्ट जॉन कॉर्लनर ने बनाये थे वैसे जादू पर बच्चों के चैनल निकलोडियन पर 2004 में एक एनिमेशन कम लाइफ सीरीज आ चुकी है जिसका नाम था जे बोले तो जादू कोई मिल गया 2003 मे आई थी दूसरी क्रिश कभी नहीं आई क्योंकि क्रिश को ही क्रिश्टू माल लिया गया क्रिश 4 और 5 को लेकर राकेश रोशन ने जो आइडिया निकाला है क्या वो रिकॉर्ड्स तोड़ सकता है शारू खान का क्रिश से क्या रिष्टा था और क्या होने जा रहा है अश्कार दोस्तों मेरा नाम है गरिमा तोमर आपका दिल से स्वागत है हमारे चैनल बॉलिक राद स्टूडियोस की एक और नई वीडियो में राकेश रोशन ने 2003 में कोई मिल गया से ये शुरू आत बाद में इसकी दो सीक्वल फिल्म में बनी 2006 में क्रिश और 2016 में क्रिश वह रहाता है जादू वह जादू रोहित को असीम शक्तियां देकर जाता है बी लिए दोड़िको को दोद्म नैकाक सव कर लोगों की मदस करने शक्तियों उतरता है तो मौत यह इसीवरे नाम रखा जाता है क्रिश्ण हैं अपने पिता में रहा उसमें आब शक्तियां होती है और जब वो मास्क पहन कर लोगों की मदद करने उतरता है तो कहलाता है क्रिश इसे क्रिश सिरीज में ताजी हलचल हो रही है डायरेक्टर राकेश रोशन निगोशना कर दी है कि वो एक साथ दो दो फिल्में बनाने जा रहे हैं क्रिश 4 और 5 तो हम बात करे कि इन दोनों फिल्मों में आपको क्या देखने को मिलेगा नवाजुदिन सिद्धी की इन फिल्मों में दिख सकते हैं जी हां कुछ रिपोर्ट्स में ऐसा कहा गया है अगर उनकी कास्टिंग फाइनल है तो अभी तैन नहीं है कि वो किस रोल में नज़र आएंगे चूंकि सल्मान की किक में विलन बने थे नवाजुदिन सिद्धी की और उन्होंने बहुत बहतरी प्रजशन किया था तो लगाने वाले शायद ये कयास लगा सकते हैं कि वो विलन की भूमिका में दिखे लेकिन अभी कुछ कंफर्म नहीं है इन फिल्मों में सूपर हीरो के रूप म से बनाए गए थे इन दोनों फिल्मों के स्टन्ट और स्पेशल एफेक्ट्स के लिए इंटरनेशनल क्र्यू बुलाए जाएंगे देखना होगा कि राकेश रौशन किन हॉलिवूड फिल्मों के क्र्यू लेते हैं क्योंकि क्रिश्थरी के विएफेक्स तो उन्होंने शार जैसी फीमेल लीड रही है अब की कहानी क्रिश के बेटे से शुरू होगी तो उसके लिए किसी नई हिरोईन को लिया जाएगा चूंकि दो फिल्में एक साथ बन रही है तो सीरीज की बाकी फिल्मों के उलट कई नई चेहरे इन में नजर आएंगे अभी दोनों फिल्मों क स्क्रिप लिखी जा रही है सिरीज की पिछली फिल्मों की राइटिंग टीम में हनी इरानी, रॉबिन वर्थ, राकेश रोशन, सचिन भॉमिक, संजय मासूम, आकर्श खुराना जैसे लोग रहे हैं इस बार स्टोरी, स्क्रीन प्ले और डायलोग किसके होंगे ये भी अभ स्टन्ट, उनके मूव्ज, सब कुछ सूपर हिट है, बॉलिवुड में ही नहीं, हॉलिवुड में इंटरनाशनल लेवल पर उनको बहुत ही जादा हैंसम एक्टर के रूप में देखा जाता है, लेकिन क्या आप जानते हैं कि वो हमेशा से ऐसे नहीं थे, जी हाँ, इसके पीछे उनकी बहुत मेहनत है, यूट्यूब ट्रेंडिंग से लेकर सोचल मीडिया पर एक वीडियो चाया हुआ है, ये वीडियो है रितिक रोशन की ट्रांसफोर्मेशन के बारे में कि कैसे उस आदमी ने बीमारी से उठने के बाद अपनी तोंद को अंदर करके सिक्स पै इस सफर की शुरुवात तब हुई जब रितिक रोशन को फिल्म वार में काम करने का ओफर आया, प्रेडियूसर डायरेक्टर के साथ मीटिंग चल रही थी, रितिक ने कहा कि वो इस फिल्म में काम करने के लिए तैयार नहीं है, फिर अंदर गए अपनी बॉड़ी की फोट 30 फिल्म की थी, जिसके लिए उन्हें अपना वजन बढ़ाना भी था, उसके बाद उनके हिस्से आई वार, जिसके लिए उन्हें अपने शरीर और दिमाग से युद करते हुए शेप में आना था, वहां से शुरू हुआ छे महीने का ये सफर, जो वार फिल्म और उससे कही आगे तक चलता रहा, लोग बड़े आराम से बोल देते हैं कि इन्हें तो सिर्फ बॉडी दिखानी है, लेकिन उस बॉडी को दिखाने लायक बनाने के लिए किन चीजों से होकर गुजरना पड़ता है, वो आपको इस वीडियो में देखने को मिलेगा, ये वीडियो साथ खुद को मोटिवेट करते हुए चलते हैं, जो इस वीडियो में कमेंटरी वाला फील डालता है, किसी वीडियो को बना देना बड़ी आम बात है, लेकिन उससे इंफ्लुएंस होकर किसी से कुछ लिखवा देना बहुत बड़ी बात है, आपको इसमें रियल रितिक दि जो काफी पॉजिटिव होगी, और शायद इस वीडियो का मकसद भी यही है, ये वीडियो एक बड़ी परसनल जर्नी है, और उस जर्नी को पूरी दुनिया के साथ शेयर करना बड़ी बहादूरी की बात है, फिल्म सुल्तान में सलमान खान का एक सीन है, जहां वो आईने के सामने खड़े होकर अपना बाहर निकला पेड़ देखकर रोते हैं, सलमान उस सीन को करने के लिए बिल्कुल तयार नहीं थे, क्योंकि उन्हें दुनिया ने कभी वैसे नहीं देखा, हमेशा फिटनेस आईकन माना, उससे बड़ी बात ये कि सलमान ने खुद को कभी वैसे ऐसे में खुद को मैंटली उस चीज के लिए तयार करना चैलेंजिंग पार था, लेकिन वो सीन सिर्फ फिल्म में है, सुल्तान की मेकिंग के तमाम वीडियो उपलब्ध है, उसमें उस पूरे किस्से का जिक्र है कि सलमान कैसे ये सीन करने को रेडी हुए, लेकिन उस सीन से जुड़ी कोई तस्वीर नहीं है, ये वही सलमान है जिनोरे रितिक रोशन को उनकी पहली फिल्म से पहले बॉडी बिल्दिंग की ट्रेनिंग दी थी, हम इस बात से कुछ साबित करने की कोशिश नहीं कर रहे हैं, बस दो कॉन्ट्रास्ट कैरेक्टर आपके सामने रख रह वापस शेप में आने के बाद रितिक रोशन ने कहा, अगर ये फिल्म पिट जाती है, अगर मैं वहाँ नहीं पहुच पाता, जहां मैं अभी हूँ, कम से कम इस दौरान मैंने वो तो किया, जो मैं करना चाहता था, ये छे महीने का ट्रांस्फोर्मेशन मैंने एंजॉय किय नहीं बना बोडी, तो नहीं बना, ठीक है, छे महीना एंजॉय किया मैंने, वेल ये वही पर्सनल पुट है, जुसके बाद हम अभी थोड़ी देर पहले कर रहे थे, इतनी महनत करने के बाद ये आदमी फिल्म वार में अपने इंट्रो सीन शूट से पहले चेहरे पर अपन पर गर्ब करना चाहिए कि तुमने किसी भी काम में अपना बैस्ट दिया है, तुम्हें सिर्फ वही करने की जरूरत है, मैं उनसे ये नहीं पूछता कि वो फर्स्ट आये, सेकेंड आये, या लास्ट आये, क्योंकि मुझे फर्क ही नहीं पड़ता, और मुझे वाक्यी फर् सकते हो तुम, सिर्फ इमानदारी के साथ महनत करते जाएं, सफलता तो आपके कदम खुद बखखुद चूम लेगी, तो दोस्तों आप रितिक रोशन की इन बातों से कितना सहमत हैं, और आपको कितना बेसबरी से इंतिजार है, इस सूपस्टार की आने वाली फिल्म को ले राकेश रोशन ने जो सोच लगाई है, क्या वो रिकार्ड तोड सकती है? तलाक के 6 साल बाद क्यों साथ आये रितिक और सुजेन खान? हिंदी सिरेमा की अब तक की सबसे बड़े बजट की फिल्म क्यों होने जा रही है, क्रिस 4 और क्रिस 5? क्रिस 4 को अंग्रेजी में बना क्यों की जा रही है? मैं आपका स्वागत करता हूँ बॉले गर्यात के फिल्मी गलियारे में. राकेश रोशन नई फिल्म ला रहे है, क्रिस 4 और 5. राकेश रोशन ने 2003 में कोई मिल गया से सुरुवात की थी. बाद में इसकी दो सिक्वल फिल्में क्रिस 2006 और क्रिस 3 2016 में इसी क्रिस रीज में ताजी हलचल हो रही है. डारेक्टर राकेश रोशन ने घोस्रा कर दी है कि वे एक साथ दो फिल्में बनाने जा रहे हैं. क्रिस 4 और क्रिस 5 यही नहीं राकेश रोशन अप फिल्म क्रिस 4 को अपनी पिछली फिल्मों से कहीं बड़े अस्तर पर फिल्म करीब रखा है और ये हिंदी सिनेमा की अब तक की सबसे बड़े बजट की फिल्म होने जा रहे हैं यही नहीं Chris 4 का अंग्रेजी संस्क्रण भी बनेगा और इस बार इसका लोग पूरी तरह इंटरनेशनल बजार के मताबिक रखा जाएगा क्रोना की वज़ा से Chris 4 और Chris 5 की कहानी में और भी चेंजिस किये जा रहे हैं मेकर्स क्रोना का फायदा उठा करके इसके स्क्रिप्ट को आउट टाइट कर रहे हैं और इसका स्कीन प्ले कहा जा रहा ही कुछ सीन का फिर से लिखा जा रहा है क्रोना की वज़ा से सब लोग घरों में बंद हैं क्योंकि अगर 2021 देखना है ते 20 दिन घर में ही बिताना पड़े जा इसी समय रितिक रोस्टन एक इंस्टाग्राम पर पोस्ट करते हैं इस पोस्ट में एक फोटो है और साज में लंबी चौणी प्यारी बात हैं उस फोटो पर नजार आ रही है रितिक की एक्स वाइफ सुजैन खान वो वापस रितिक के साथ आ गई है अगले 21 दिनों के लिए ताकि इतने लंबे समय तक उनकी दोनों बच्चे मम्मी या पापा से मिल रिए पहले रितिक का वो इंस्टाग्राम पोस्ट देखिए फिर हम इसमें लिखी बातों को शाट में समझाते हैं बेसिकले अपने इस पोस्ट में रितिक पता रहे हैं कि एक पिता के तोर पर इस देश बापी लॉकडाउन के दोरान अपने बच्चों के साथ न रह पाने के बारे में कोश सोच भी नहीं सकते एक माता पिता जो अपने बच्चों की आधी-ाधी कश्री रखते हैं उनके लिए समस्था ये है कि दूसरे के अधिकार छेत में दखल दिये बिना वो अपने बच्चों के करीब कैसे रह सकते हैं रतिक इसमें आगे जोडते हैं ये सुजयन मेरी पूर पतनी की तस्वीर है जिनोंने टेंप्रेरी तौर पर अपना घर छोड़ दिया है ताकि हमारे बच्चों को अनिश्चित काल तक हम दोनों में से किसी एक से अलग ना रहना पड़े थैंक्यूश सुजयन इतनी मदद के लिए हमारी जर्नी को समझने के लिए हमारे बच्चे यही कहानिया सुनाएंगे जो हम उनके लिए बनाएंगे सुजयन खान पेसे से इंटेरियर डिजाइनर है वो बॉलिवूड अक्टर और फिल्मेकर संजय खान की बेटी दिसंबर 2000 में रितिक और सुजयन की साधिक हुए इस कपल के दो बेटे हैं रहान और रिदान 2014 में रितिक और सुजयन ने आपसी सहमती से अलग होने का फैसला लिया हाला कि दोनों अभी एक दूसरे को बेस्ट प्रेंड बताते हैं अगर रितिक की बात करें तो दो साल के गैब के बाद 2019 में उनकी दो फिल्में रिल्में रिल्में बिहार बेस्ट मैथमेटिसियन अनन्द कुमार की बायपेक शुपर 30 जिसे क्रिटिक्स ने पसंद किया और वार जिसमें वो टाइगर स्राफ और वानी कपूर के साथ दिखाई थे वार 2019 की सबसे कमाओ हिंदी फिल्म साबित हुए अब क्रिस 4 और क्रिस 5 पर काम सुरू हो गया है क्रिस 4 की शूटिंग कब से सुरू होने जा रही है क्या क्रिस 4 में कैप्टन अमेरिका की इंट्री होने जा रही है क्रिस 4 में जादू की वापसी क्यों होगी राकेस रोसन ने क्रिस 4 को ले करके क्या कहा शराबी लड़कियों को फिल्मों में स्टूरियो टाइप्स क्यों दिखाया गया है स्फोर का टीजर कब आ रहा है मैं आपका स्वागत करता हूँ बॉले ग्राथ के फिल्मे गलियारे में इस लागडाउन के खत्म होते ही राकेस रोजतन क्रिस फोर के शूटिंग सुनू कर देंगे और इस बार क्रिस फोर की कहानी में जादू की वापसी हो रही है क्योंकि 2003 में जब इस फ्रैंचाइजी की पहले फिल्म कोई मिल गया आई तो 61 स्पेल वर की एटी की तरज पर आप परग्रा से एक प्यारे से जीव को भारत के कसौली में ले आए वो नीला था उसने हमारे सरीर में बड़े लेकिन उम्र में छोटे रोहित को अनूठी सक्तिया दी फिर वो गजब डांस करने लगा डॉले शौले निकल आए क्या फाइटिंग करता था लेकिन उसी जादू को आपने बेदर्दी से उसके गरह तो वापस भेजा लेकिन एक बार फिर धर्ती पर नहीं लाए एक बार खाने पर भी नहीं बुराए हाँ, 2006 में आई सिक्वल क्रिस के एंड में आपने हमें उम्मीदों से भर दिया कि जब रोहित ने अपने पापा के कंप्यूटर का इस्तमाल करके जादू से संपर किया और दूर आसमान में उसकी इस्पेस सिभी दिखी लेकिन तीसरी फिल्म में फिर कोई अता पता ना था अब चौथी ला रहे हैं तो जादू को भी लिवा लाईए और कुछ नहीं तो क्रिस के बेटे के साथ खेलने के लिए ही दो सीन डाल दीजें क्रिस को आप डाइनासोर्स के काल में डाल सकते कि जैसे टांसफार्मर्स की लेटेस्ट फिल्म में मसीनों के डाइनासोर ये लोग बरी चलाकी से ले आए आप भी ला सकते हैं जंगलों के बीच नार्थिष्ट में सूटिंग कर लेना, अभी फरहान अक्तर ने भी तो मेग लेने जा रहे हैं, गमीरतार से सोचना, पहले फिल्म में आपने इस फिल बर का अडिया लिया, दूसरी फिल्म में आपका बेरन भबिस्त में देखने वाली मसीन बना बैठा, इससे भी दो तीन से ज़्यादा Hollywood फिलों में देखा जा चुका है तीसरी फिल्म में आपने कमाल ही कर दिया आप mutant ले आए अब X-Man Wolverine का concept कहा फिड होता है एक solo superhero वाले काल में कोशिश करिए कि इसे Batman series की फिल्मों जैसा रखिए जहां बहुत ज़्यादा visual effect की जरोत नहीं Batman series में क्रिश्टोफर नोलें ने फिल्म बनाई कुछ हो ऐसा अगर बड़ों को नहीं तो बच्चों को ही target करना है तो Hulk वाले man रिजम डाल दो क्रिस में Iron Man वाले one liner भी बहुत अच्छे लगेंगे चुकि सक्तियों के मामलों में वो Thor जैसा है तो वहां से वो लिलेना बस mutant मत लाना और कुछ भी मत करना अगर फिल्मी गलियारों की बात माने तो Chris 4 में एक सरावी लड़की का character डाला जा रहा है कहते हैं कि लड़कियां सराव handle नहीं कर सकती है अब आप कहेंगे कि ये कहने की बात नहीं है अस्थापिस सत्थ है लड़कियों से जुड़े तमाम इस्ट्यो टाइप्स यानि पूरवा ग्रोहों को इसी तरह बार-बार दोहरा कर सच बना दिया जाता है लड़कियां किस तरह सराव handle नहीं कर पाती इसका 29 बार-बार हमारे फिल्मों में होती है जैसे दिल वाले दुलहनियां ले जाएंगे में काजोल जरासा जूमलू मैं गाते हुए दिवानों की तरह नाचने लग कल हो ना हो मैं वैसे सीरियस रहने वाली नैना यानि पृती जिंटा अचारक जैकेट उतार कर नाचने लग अगली और पगली के गीत मैं टल्ली हो गई का भी यही हाल है ये सभी गीत आउरतों के एक सांस में सराब पीने के सीन से सुरू होते हैं हमारी फिल्मों में सराब कभी नॉर्मली नहीं पी जाती बहुत ज़्यादा खुसी बहुत ज़्यादा दुख या हमेशा कोई पॉइंट प्रूब करने के लिए सराब का सिवन करता दिखाया जाता है अगर सीन में लड़की हो तो लड़की क्यों पी रही है हमेशा उसका बैक्ग्राउंड दिया जाएगा उदास होगी ब्रेक अप हुआ होगा या अपनी कामुकता जाहिर करने का कोई जर्या खोज रही होगी जैसे कार्थिक कॉलिंग कार्थिक का एक सीन है सुना ली मेरे लडिंग ले आओ पिपसी औरेंज जूस ऐपल जूस सुना ली जूस चलेगा लेकिन उसे बोधका के साथ डायलूट करना फरहार अक्तर के किरदार कार्थिक के थौट प्रोसेस और ब्लीब सिस्टम का हिस्सा ये बात है ही नहीं कि लड़की सराब पिएगी ऐसा रियल लाइप में भी होता है जब भी एक लड़की एक और लड़के या लड़कों के गुरूप के साथ जाती है वेटर भी बार वाला मेनू पुरूस के सामने रखता है फिल्मों में सराब पीकल लड़कियों को कभी नॉर्मल रेक करते हुए नहीं दिखाया गया फिल्म में प्लोट में सराब का काम ही लड़की के बहकाने वाले एक सीन को बनाना है क्योंकि इससे हीरो को भी हीरो बनने का मौका मिलता है शराबी लड़कियों के हीरो चुकि लड़कियां सराब हैंडिल नहीं कर सकते वो हमेशा एक गारजियन के साथ पीए ये ज़री होता है इसलिए हिरोईन के सराब पीते वक्त या उसके बाद हीरो का होना बहुत जोरी है हीरो के ये काम लड़की को पीने से रोकना फिर भी वो ना रुकिए और बेहत नसे में हो तो उसे थामना नसे में जब वो कामुकता जाहिर करने लगे तो आहिसर दिखाना और फसा हुआ महिशूस करना उसे सुरच्छित बिस्तर तक पहुचाना नसे में उसका फायदा ना उठाकर महान बनना इस तरह हिरोईन के सराब पीने से हिरोईन का इंपेल्सिव बहेबियर और हीरो का फौरस और उदारता एस्टेबलिस होते हैं इसलिए सराबी लड़कियों के रेप होते हैं रगातार फिल्मों से ही हमें बताया जाता है कि सराप पी हुई लड़की का शरीर अलेवल होता है, वो खुद पर कावु खो चुकी होती है, ऐसे में लड़के तो उसकी और आकरसित होंगे ही, खास कर तम जब लड़की नसे में होने के बाद वो अपनी जैकेर वगएरा उता कर फिंग दे, शराप, रेप और योन सोचन के मसलों पर बिक्टिम ब्लेमिंग का सबसे सही तरीका है, शराप पीना पुरुस को नियंतरन देना है, इसलिए सराप पीते ही आवरत 90 फिस्दी गुराह कर चुकी होती है, रेपिस्ट को बस बचा हुआ, दस प्रिस्यत काम करन होता है, आउट आफ कंट्रोल लड़कियां, मर्सरीज गारी से चल रही नसे में धोत लड़की ने बाइक को टक कर मारी, सराप पीकर लड़कियों ने बस उलुकी की, पुलिस स्टेशन में हंगामा किया, बंदरा इलाके में महिला ने शराप पीकर जम कर हंगामा किया, सरा पारा माल के सामने एक दूसरे पर तूट पड़ी लड़कियां सुध भुद खो कर लड़ती रही, खुले मैदान में जजबात बाहर आए, ये कुछ लाइन्स है न्यूज टीवी के उन प्रोग्राम से, जो नसे में जगडा करती लड़कियों पर बने हैं, ये कम है, ऐसे प् पुरुष करते हैं, तो उसमें किसी न्यूज चैनल को कोई न्यूज बैलू नहीं दिखती, सराब पी हुई महिला सौट पॉन्ड की तरह है, उसके हंगामा करते हुए पुरा देश देखता है, कि देखें क्या हरकत करेगी, बिखरे बाल होंगे, छोटी ड्रेस होगी, कू पुरुष की जीवन में दर्ज होती है, बड़ी सहिस्ता के साथ सराब और शवाब जैसे फ्रेज इस्तमाल करते हुए हम भूल जाते हैं कि इस भासा के केंद में पुरुष है, नायका जब कामुक और चरत्रहीन होती है, तो नायक के लिए वो सराब की सहली होती है, जैसे अंगूर का दाना या तंदूरी मुर्गी, जब यही महला घरेलू होती है, तो वो पती की सराब छुबा कर उसका जीवन समाने वाली बन जाती है, और अस सराब पिने वाली नहीं होती है, या तो वो पिलाने वाली होती है, या फिर पिने की वज़ा होती है, इसलिए वो श क्रिश 4 में क्यों नजर नहीं आएंगी प्रियंका चोपडा किस एक्ट्रेस ने छिनी प्रियंका चोपडा की जगा क्रिश 4 की जिहां दोस्तों एक बार फिट से आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल बॉली ग्राद स्टूडियोस की इस नई अपडेट में क्रिश 4 का लोग बेसबरी से इंतजार कर रहे हैं बॉलीवूड एक्टर रितिक रोशन ने हाली में फिल्म वार्ट से कमाई के कई रिकॉर्ड तोड़ दिये थे और रितिक रोशन एक बार फिर अपनी फेमस फ्रंचाइजी क्रिश के जरिये बड़े पर दिखाई देने वाल विल्म क्रिश 4 के लिए दिपिगा पादू कोंड और रितिक रोशन की बात फाइनल हो जाती है तो पहली बार होगा कि दिपिगा पादू कोंड और रितिक रोशन स्क्रीन शेयर करते हुए नज़र आएंगे पहले भी खबरें आई थी कि फराहा खान की आगामी फिल्म सत्ते पे सत्ता के रिमेक में दोनों की जोड़ी नजर आ सकती है लेकिन ऐसा नहीं हुआ हालांकि अब क्रिश फोर की जोड़ी से इंतिजार खत्म हो सकता है एक रिपोर्ट के अनुसार दीपिका का क्रिश फोर में आना लगभगते है हालांकि अभी तक दीपिका पादू को लेकर कोई आधिकारिक घोशना नहीं की गई है रिपोर्ट के अनुसार प्येंका चौपडा पहले सभी क्रिश फिल्मों में नजर आ चुकी है और पिछली बार कंगना रानोड भी रिपिक रोशन के साथ दिखाई दी अब माना जा रहा है कि इस बार दीपिका पादू को फिल्म का हिस्सा होंगी रितिक और उनके पितार राकेश रोशन दीपिका को इस रोल के लिए लेना चाहते हैं लेकिन दीपिका का रोल उनकी मौझूदगी के काबिल होना चाहिए तब ही वो इस फ्रंचाइजी का हिस्सा बनने के लिए राजी होंगी बता दे कि क्रिश की तीन फिल्म आ चुकी हैं हर बार कहनी को आगे बढ़ाया जा रहा है दरसल क्रिश की शुरुआत फिल्म कोई मिल गया से हुई थी जिसके बाद से फिल्म लगातार आगे चल रही है अब भी फिल्म की शूटिंग और रिलीस रिट को लेकर कोई जानकारी सामने नहीं आई है तो दोस्तों आपको क्या लगता है क्या इस बार क्रिश 4 में रितिक रोशन के साथ आप इस बार दीफिका पादुकोर को देखना पसंद करेंगे या पहले की तरह पुरियंका चोप्रा को हम सब के पसंदीदा सूपर हीरो क्रिश यानि की रितिक रोशन जल्द ही धमाका करने जा रहे है जी हां लगता है वार और सूपर थर्टी फिल्म की सफलता का कुछ जादा ही जो शुभराया है उनमें तब ही तो लगतार फिल्म में साइन करते चले जा रहे हैं तो उनके पिता राकेश रोशन क्रिश 4 को दमाकेदार बनानी की तयारी में लगे हो हैं जिसकी वज़े से कुछ ना कुछ फिल्म से जुड़ी ऐसी खबर सामने आती हैं कि लोग excitement में पागल हो जाते हैं अभी हाल ही में पता चला कि फिल्म के विलन खुद रितिक रोशन होने वाले हैं अगर इस बात पर विचार किया जाए कि फिल्म के विलन और हीरो दोनों रितिक रोशन होंगे तो अगर फिल्म की excitement और फिल्म में entertainment का level ही नहीं रहा तो क्या मज़ा आएगा फिल्म का शायद यही वज़ा है कि इस बात को ध्यान में रखते हुए विलन की भूमिका के लिए नवाज अदिन सिद्धिकी से भी बात चीत चल रही है क्योंकि उन्होंने कहीं फिल्मों में अच्छे विलन की भूमिका निभाई है किक में उन्होंने दमदार भूमी का निभाई थी सल्मान खान के ओपोसित वही क्रिश फ्रेंजाइजी की आने वाले फिल्म के एक्शन की भी बात करें तो वो भी काफी बड़े स्तर पर इस बार होने वाला है एक्शन सीन कॉरियोग्राफ करने के लिए हॉलिबुड के एक्शन डारेक्टर्स को लाया जाएगा फिल्म में काफी जबरदस्त आक्शन होगा क्रिश फोर को बड़े स्तर पर बनाया जा रहा है ताकि बॉक्स ओफिस पर भी फिल्म बड़ा धमागा कर सके सभी जानते हैं कि इस फ्रेंचाइजी की रिलीज हुई अब तक सभी फिल्मों ने बॉक्स ओफिस पर तहल का मचाया है और रितिक रोशन को सभी ने खूब पसंद किया है और दिल्चस्ब बात तो ये है कि जब से दर्शकों को इस बारे में पता चला है कि विलन की भूमिका में रितिक रोशन नजद आएंगे उन्होंने पोस्टर्स उनके लुक क्रियेट करने भी शुरू कर दिये हैं लगातार पोस्ट पर पोस्ट की जा रही है और काफी अच्छा लुक भी दिया है उन्होंने अपने सूबस्टार को यानि की रितिक रोशन को तो दूसरी और दर्शकों की रूची इस फिल्म में जादा इसलिए भी है क्योंकि राकेश रोशन इसे बाहुबली की तरज पर बनाने वाले हैं क्योंकि दो फिल्म में एक साथ शूट की जाएंगी और बाहुबली की तरह ही एक साल के अंतराल में रिलीज भी की जाएगी और जहां पुरानी फिल्मों में प्रिति जंटा और प्रियंका चोपरा जैसी फीमेल लीड एक्ट्रस रही है तो इस बार किसी न्यू कमर की एंट्री होने वाली है वहीं अब की कहानी क्रिश के बेटे से शुरू होगी तो उसके लिए किसी नई हिरोईन को तो अवश्य लिया जाएगा चूंकि दो फिल्में एक साथ बन रही है तो सिरीज की बाकी फिल्मों के उलट कई नए चेहरे भी नज़र आएंगे साथ ही ये भी सुनने को मिला कि फैंस चाहते हैं कि रितिक रोशन खुद विलन की भूमी का निभाए इसलिए तो उन्होंने पोस्टर भी बनाने शुरू कर दिये हैं तो क्या आप भी चाहते हैं कि रितिक रोशन ही खुद विलन की भी भूमी का निभाए क्या आपने भी कोई पोस्टर बनाया है हमारे साथ शेयर जरूर करे ये वीडियो अगर पसंद आये तो इसे लाइक और शेयर जरूर कीजेगा और देखते रहिए हमारे चैनल क्रिस फोर का टीजर कब आ रहा है क्रिस फोर को एवेंजर्स की तर्च पर क्यों बनाया जा रहा है मैं आपका स्वागत करता हूँ बॉले गरात के फिल्मी गल्यारे में काफी समय से पूरी काइनात केवल दो लोगों को मिलाने में लगी हुई है रेतिक रोसन और दीबका पदुकोर्ण फैन सिंदो सुपर स्टार को एक साथ देखने के लिए तरस गए हैं लेकिन अब उनकी मुराद पूरी हो चुकी है क्योंकि दीबका पदुकोर्ण क्रिस रीज की अगली हिरोईन होगी अगर फिल्म में दीबका पदुकोर्ण है तो उस मताबिक रोल भी होना चाहिए ऐसे में उनके लिए एक दमदार सुपर गल का किरदार लिखा जा रहा है जो क्रिस की सुपर पाउर को पूरी तरह से टक कर दे सके इससे पहले क्रिस रीज में प्रिती जिंटा, प्रियंका चौपड़ा और कंगना रनावत दिखाई दे चुकी है ऐसे में दीबका पदोकोन के साथ फिल्म की स्टार्डम को चार चान लग जाएगा वहीं दीबका को काफी समय बाद किसी ग्लैमर्स रोर में देखा जाएगा पहले आफवात ही कि इस फिल्म को संजे गुपता डारेट करेंगे लेकिन संजे गुपता ने साब कहा है कि मैं केवल इतना ही कह सकता हूँ कि मैं राइटिंग टीम का हिस्सा हूँ इसके लावा फिल्म के बारे में जो भी फैसरा लेंगे वो राकेश रोसन लेंगे संजे गुपता ने रितिक रोशन के फिल्म काविल का भी डारेक्शन किया था इस फिल्में रितिक के साथ यामी गौतम लीड रोल में थे सुपर हेरो की कहानिया बच्चों में कैसे लाती हैं परिवर्तन ऐसा कहा जाता है सुपर हीरो के पास दैबियें अत्वा अध्भुश सक्तिया होती हैं जो लोगों और समाज की भलाई के लिए काम करती हैं सिनेमा जगत में ये काफी प्रचित है इने फरिस्ता भी कहा जाता है इन फरिस्तों को बच्चों से लेकर बड़े तक बहुत पसंद करते हैं जिसने बुरे लोगों को नहीं बुराई को जड़ से खत्म करने की कसम खाई थी वो कोई और नहीं भारत का पहला सुपर हीरो सक्त इसके बाद कई सुपर हीरो ने लोगों का दिल जीत लिया बॉलिवुड के सुपर हीरोज में सबसे ज्यादा पसंद किया गए थे मिस्टर इंडिया क्योंकि वो एक साधारान इंसान से सुपर हीरो बनता है और बच्चों से बहुत प्यार करता है मिस्टर इंडिया की साध सुपर पाउर ना हो लेकिन अपने भीतर छुपे आत्मिश्वास के पाउर को पहचानना बहुत जोरी है वैसे भारतिये सुपर हीरो में देखा जाये तो आरेमान, फ्लाइंग जट, जूनियर जी, रावन, क्रेस, मिस्टर इंडिया, सक्तिमान, तूफान इन्हें सबसे ज़्यादा पसंद किया गया है अगर बाहर के सुपर मेन की बात किया जाये तो जैसे आरन मेन, स्पाइडर मेन, सुपर मेन, डेर डेविल, बैट मेन, डोरे मोन, जैसे सुपर हीरोज को सबसे ज़्यादा लोगों ने पसंद किया है यही वज़ा है कि राकेश रोशन क्रिस्फोर का निर्मार करना चाहते हैं अब वो क्रिस्फोर को इंटरनेशनल लेवल की फिल्म बनाना चाहते हैं इसलिए इस फिल्म का निर्मार एवेंजर्स इनमिट्री वार की तरज पर किया जाएगा माना जा रहा है कि इस साल के अंध तक इस फिल्म का टीजर भी लॉंच कर दिया जाएगा राकेश रोशन के जगा कौन डायरेक्ट कर सकते हैं क्रिश फोर और इंडिया के वो कौन से सूपर हीरोज हैं जिन्होंने किया था हम सब के दिलों पर आज हेलो दोस्तों मैं सोनी का सौगत करती हूँ आपका हमारे चैनल पॉलिग्राफ स्टूडियोज में दोस्तों पिछले काफी टाइम से रोशन की क्रिश फोर का इंतजार किया जा रहा है अभी इस फिल्म की स्क्रिप्ट पर काम चल रहा है स्क्रिप्ट की राइटिंग टीम में संचे गुपता भी शामिल है लेकिन हाल ही में मुंबई मुरर को दिये एक इंटर्व्यू में संचे गुपता से पूछा गया कि क्या वो क्रिश फोर भी डारेक्ट कर सकते हैं तो उन्होंने कहा मैं केवल इतना ही कह सकता हूं की मैं राइटिंग् टीम का हिस्सा हूं इसके अलावा फिल्म के बारे में जो भी फैसला लेंगे वो राकेश रोशन लेंगे क्योंकि क्रिश उन्ही की फ्रेंशाइसी है अब देखना ये होगा कि क्या रितिक रोशन को भी वही डारेक्ट करेंगे खेर दोस्तो ये तो थी क्रेश 4 की बात लेकिन क्या आपको याद है वो सूपर हीरोस जिनने देखकर हम बड़े हुए हैं वो सूपर हीरोस जिननोंने हमें चोटी मगर मोटी बाते सिखाई वो सूपर हीरोस जिननोंने हमें दूसरों की मदद करना सिखाया चलिए आज उनी सूपर हीरोस को याद कर लेते हैं दोस्तों शक्तिमान भारत का सबसे जादा देखे जाने वाला सीरियल था शक्तिमान को हर कोई अपने सबसे करी मानता था इस सीरियल को Limka Book of Record में भी शामल किया गया था शक्तिमान भारत का सबसे लोगप्रिया सूपर हीरो था इस किरदार को देखने के लिए बच्चों में बहुत क्रेश था और वो दिवानों की तरह इसे पसंद किया करते थे लेकिन बात में कुछ कारणों से इशो को बंद कर दिया गया और उस वक्त हम सब का दिल तूट गया उसके बाद आया आर्यमान ब्रह्मान को बचाने की रादे से आया आर्यमान बहुत ही कम समय में लोगों के दिलों में छा गया हालांकि आर्यमान को शक्तिमान से कड़ी टकर मिलती थी लेकिन इसके बावजूद आर्यमान ने अपनी अलग पहचान बनाने में कामया भी पाई और बच्चों को दिवाना कर दिया था आर्यमान के पास भी बहुत सारी शक्तिया थी जिसकी नकल बच्चे घरों पर किया करते थे हालां कि आर्यमान के कहानी अंग्रेजी फिल्म स्टार वर्स से मिलती जुलती थी फिर आया ऐसा शो जिसमें मेल नहीं बलकि फीमेल सुपर हीरो थी ऐसा पहली बार हो रहा था वो सुपर हीरो जो मुमकिन को नामुमकिन कर देती थी और नामुमकिन को मुमकिन अब तक तो आप समझी गए होंगे कि मैं सोन परी की बात कर रही हूँ दोस्तो इस सीरियल ने टीवी की दुनिया में काफी नाम कमाया और जम कर धूम बचाई सीरियल की लोग पुरियता का अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि इस सीरियल को कई भाशाओं में दिखाया जाता था इस सीरियल में अच्छाई और बुराई के बीच की जंग को दिखाया गया था जिससे सब को सीख तो मिलती ही थी साथ ही entertainment भी होता था दोस्तों वो हमारी super heroes की दुनिया जहां हम उन जैसा बनने की कोशिश किया करते थे और मेरे एक दोस्त ने तो शक्तिमान का costume भी लिया था और वो उसे पहन कर खुद को शक्तिमान समझ लेता था Chris 4 और 5 को बनाने को लेकर राकेश रोसन ने जो सोच लगाई है क्या वो रिकार्ड तोड सकती है तलाक के 6 साल बाद क्यों साथ आये रितिक और सुजेन खान हिंदी सिरेमा की अब तक की सबसे बड़े बजट की फिल्म क्यों होने जा रही है Chris 4 और Chris 5 Chris 4 को अंग्रेजी में बनाने की प्लानिंग क्यों की जा रही है मैं आपका स्वागत करता हूँ बॉलेगराद के फिल्मी गलियारे में राकेश रोसन नई फिल्म ला रहे है Chris 4 और 5 राकेश रोसन ने 2003 में कोई मिल गया से सुरुआत की थी बाद में इसकी दो सिक्वल फिल्मे Chris 2006 और Chris 3 2016 में आई इसी Chris रीज में ताजी हलचल हो रही है डारेक्टर राकेश रोसन ने घोस्रा कर दी है कि वे एक साथ दो फिल्में बनाने जा रहे है Chris 4 और Chris 5 यही नहीं राकेश रोसन अप फिल्म Chris 4 को अपनी पिछली फिल्मों से कहीं बड़े अस्तर पर फिल्माने की तयारी कर रहे है Chris 4 के कुछ एक्संद्रिस फिर से लिखे गए है और इनका अस्तर रितिक के फिल्म वार के बरावन ले जाने का फैस्टा किया गया है बदाया जा रहा है कि सीनियर रोसन ने अपने इस फिल्म का बजट 2500 क्रोन रूपए के करीब रखा है और ये हिंदी सिनिमा की अब तक की सबसे बड़े बजट की फिल्म होने जा रहे है यही नहीं Chris 4 का अंग्रेजी संस्क्रण भी बनेगा और इस बार इसका लोग पूरी तरह इंटरनेशनल बज़ार के मुताबिक रखा जाएगा क्रोना की वज़ा से Chris 4 और Chris 5 की कहानी में और भी चेंजिस किये जा रहे है मेकर्स क्रोना का फाइदा उठा करके इसके स्क्रिप्ट को आउट टाइट कर रहे है और इसका स्कीन प्ले कहा जा रहा है कुछ सीन का फिर से लिखा जा रहा है क्रोना की वज़ा से सब लोग घरों में बंद है क्योंकि अगर 2021 देखना है ते 20 दिन घर में ही बिताना पड़े जा इसी समय रितिक रोश्टन एक इंस्टाग्राम पर पोस्ट करते हैं इस पोस्ट में एक फोटो है और साथ में लंबी चौणी प्यारी बात है उस फोटो पर नजार आ रही है रितिक की एक्स वाइफ सुजैन खान वो वापस रितिक के साथ आ गई है अगले 21 दिनों के लिए ताकि इतने लंबे समय तक उनकी दोनों बच्चे मम्मी या पापा से मिल लिए पहले रितिक का वो इंस्टाग्राम पोस्ट देखिए फिर हम इसमें लिखी बातों को शार्ट में समझाते हैं बेसिकले अपने इस पोस्ट में रितिक पता रहे हैं कि एक पिता के तौर पर इस देश बापी लॉकडाउन के दौरान अपने बच्चों के साथ न रह पाने के बारे में कोछ सोच भी नहीं सकते एक माता पिता जो अपने बच्चों की आधी-ाधी कश्री रखते हैं उनके लिए समस्या ये है कि दूसरे के अधिकार छेत में दखल दिये बिना वो अपने बच्चों के करीब कैसे रह सकते हैं रतिक इसमें आगे जोडते हैं ये सुजयन मेरी पूर पत्नी की तस्वीर है जिनोंने टेंप्रेरी तौर पर अपना घर छोड़ दिया है ताकि हमारे बच्चों को अनिश्चित काल तक हम दोनों में से किसी एक से अलग ना रहना पड़े हैं थाइंक्यू सुजयन इतनी मदद के लिए हमारी जर्नी को समझने के लिए हमारे बच्चे यही कहानिया सुनाएंगे जो हम उनके लिए बनाएंगे सुजयन खान पेसे से इंटेरियर डिजाइनर है वो बॉलिवूड अक्टर और फिल्मेकर संजय खान की बेटी भी दिसम्बर 2000 में रितिक और सुजयन की साधी कुई इस कपल के दो बेटे हैं रहान और रिदान 2014 में रितिक और सुजयन ने आपसी सहमती से अलग होने का फैसला लिया हाला कि दोनों अभी एक दूसरे को बेस्ट फ्रेंट बताते हैं अगर रितिक की बात करें तो दो साल के गैब के बाद 2019 में उनकी दो फिल्मे रिलीज वे बिहार बेस्ट मैथमेटिसियम अनन्द कुमार की बायोपिक शुपर्था टीज जिसे क्रिटिक्स ने पसंद किया और वार जिसमें वो टाइगर स्राफ और वानि कपूर के साथ दिखाई थे वार 2019 की सबसे कमाओ हिंदी फिल्म साबित हुई अब क्रिस फोर और क्रिस आई पर काम सुरू हो गया है क्रिस फोर का टीजर कब आ रहा है क्रिस फोर को एवेंजर्स की तर्च पर क्यों बनाया जा रहा है मैं आपका स्वागत करता हूँ बॉले गराद के फिल्मी गलियारे में काफी समय से पूरी काइनात केवल दो लोगों को मिलाने में लगी हुई है रेतिक रोसन और दीबका पदुकोर्ण फैंस इन दो सुपर स्टार को एक साथ देखने के लिए तरस गये हैं लेकिन आप उनकी मुराद पूरी हो चुकी है क्योंकि दीबका पदुकोर्ण क्रिस रीज की अगली हिरोईन होगी अगर फिल्म में दीबका पदुकोर्ण है तो उस मताबिक रोल भी होना चाहिए ऐसे में उनके लिए एक दमदार सुपर गल का किरदाल लिखा जा रहा है जो क्रिस की सुपर पाउर को पूरी तरह से टक कर दे सके इससे पहले क्रिस रीज में प्रिती जिंटा, प्रियंका चौपडा और कंगना नरावत दिखाई दे चुकी है ऐसे में दीबका पदोकोन के साथ फिल्म की स्टार्डम को चार चान लग जाएगा वहीं दीबका को काफी समय बाद किसी ग्लैमर्स लोर में देखा जाएगा पहले अफवात ही कि इस फिल्म को संजे गुपता डारेक्ट करेंगे लेकिन संजे गुपता ने साब कहा है कि मैं केवल इतना ही कह सकता हूँ कि मैं राइटिंग टीम का हिस्सा हूँ इसके अलावा फिल्म के बारे में जो भी फैसरा लेंगे वो राकेश रोसन लेंगे संजे गुपता ने रितिक रोसन के फिल्म काबिल का भी डारेक्शन किया था इस फिल्म में रितिक के साथ यामी गौतम लीड रोल में थे सुपर हीरो की कहानिया बच्चों में कैसे लाती हैं परिवर्तन ऐसा कहा जाता है सुपर हीरो के पास दैबिये अत्वा अध्भुस सक्तिया होती है जो लोगों और समाज की भलाई के लिए काम करती है सिनेमा जगत में ये काफी प्रचित है इने फरिस्ता भी कहा जाता है इन फरिस्तों को बच्चों से लेकर बड़े तक बहुत पसंद करते हैं जिसने बुरे लोगों को नहीं बुराई को जड़ से खत्म करने की कसम खाई थी वो कोई और नहीं भारत का पहला सुपर हीरो सक्तिमान है इसके बाद कई सुपर हीरो ने लोगों का दिल जीत लिया बॉलिवूड के सुपर हीरोज में सबसे ज़्यादा पसंद किया गए थे मिस्टर इंडिया क्योंकि वो एक साधारान इंसान से सुपर हीरो बनता है और बच्चों से बहुत प्यार करता है मिस्टर इंडिया की साधगियू से सबसे अलग बनाती है मिस्टर इंडिया ये भी सिखाता है यदि हम खुद का आत्मिश्वास बनाए रखे तो मोगैंबो जैसे बुरी सक्तियों को आसानी से हरा सकते है भले हमारे पास सुपर पाउर ना हो लेकिन अपने भीतर छुपे आत्मिश्वास के पाउर को पहचानना बहुत जोरी है वैसे भारतिये सुपर हीरो में देखा जाये तो आरेमान, फ्लाइंग जट, जूनियर जी, रावन, क्रेस, मिस्टर इंडिया, सक्तिमान, तूफान इन्हें सबसे ज़्यादा पसंद किया गया है अगर बाहर के सुपर मेन की बात किया जाये तो जैसे आरन मेन, स्पाइडर मेन, सुपर मेन, डेर डेविल, बैट मेन, डोरे मोन, जैसे सुपर हीरोज को सबसे ज़्यादा लोगों ने पसंद किया है यही वज़ा है कि राकेश रोसन क्रिश्फोर का निर्मान करना चाहते हैं अब वो क्रिश्फोर को इंटरनेशनल लेवल की फिल्म बनाना चाहते हैं इसलिए इस फिल्म का निर्मान Avengers Inventory War की तरज पर किया जाएगा माना जा रहा है कि इस साल के अंध तक इस फिल्म का टीजर भी लांच कर दिया जाएगा इस बार क्रिश्फोर में क्या क्या चेंजिस देखने को मिलेंगे क्या फाइनली कोई मिल गया के बाद क्रिश्फोर से होने जा रही है जादू की वापसी नमस्कार दोस्तों मैं गरिमा सिंग आपका दिल से स्वागत है हमारे चैनल बॉलिग्राद स्टूडियोज की एक और नई वीडियो में सबसे पहले तो राके शौचन जी से हमारा एक सवाल है कि जादू कहा है 2003 में स्रजाइबी की शुरुआत हुई थी जब हमें जादू देखने को मिला एक दूर गरह से जीवधर्ती पर आता है जो नीले रंका है जिसका नाम सब जादू रखते हैं वो शरीर में बड़े लेकिन उम्र में छोटे रोहित को असीम शक्तिया देता है जिसके बाद वो गजब कर डांस करने लगता है उसकी मसल्स बन जाती है गजब की फाइट करता है जिसके बाद बड़ी ही बेदर्दी से उस एलियन को वापस उसके ग्रह बेज दिया जाता है जिसके बाद एक पार भी नहीं बुलाया है हालांकि जब 2006 में इसका सीक्वल आया तो रोहित अपने पापा के पुराने कम्प्यूटर के थो उससे संपर करने की कोशिश करता है और दूर आसमान में कहीं जादू का स्पेस शिप भी नजर आता है लेकिन उसके बाद इसका थर्ड पार्ट भी आया लेकिन उसमें भी जादू का कोई अता पता नहीं था तो फाइनली इसका फॉर्थ पार्ट आ रहा है फॉर्थ नहीं फॉर्थ और फिर दोनों साथ में लेकर आ रहे हैं राकेश रोशन तो एक लीस इस बार तो जादू की वापसी होनी चाहिए क्योंकि इस बात से ना आप इंकार कर सकते हैं और ना ही राकेश रोशन जी कि कोई मिल गया जब फिल्म आई थी जितना इंपोर्टेंट रोल गितिक रोशन का था उतना ही इंपोर्टेंट रोल था जादू का क्योंकि जादू के आने से पहले, हालांकि रितिक रॉशन की बहत्रीन एक्टिंग ने सब को बादे रखा था, काफी कॉमेडी भी थी फिल्म में, लेकिन जादू के आने के बादी तो फिल्म में मसाला आता है, जब टुिस्ट आता है, तो इतने इंपोर्टेंट रोल को कोई कैसे भू सकता है, और जहां इस बार कहा भी जा रहा है कि फिल्म की कहानी में भी राकेश रोशन चेंजिस कर रहे हैं, क्योंकि इन दिनों जो कोरोना वाइरस की वज़े से पूरे विश्व भर में तहल का मचा हुआ है, और दुनिया नस्ठ होने तक की बात कह दी गई, तो ऐसी में राकेश रोशन इस फिल्म की कहानी में चेंजिस कर रहे हैं, तो वो ये भी चेंजिस कर सकते हैं कि पूरी दुनिया खत्म होने वाली है, और जादू अपने ग्रह से आता है, और क्रिश के साथ मिलकर पूरी स्रिष्टी को बचाता है, ये आइडिया काफे पूरी स्टिक फोर और ट्रांस्फोरमस में देखा था, वो फिल्मे भी काफी भॉपस्टर लिट थी, या फिर कुछ ऐसा करें कि कृष्ट का बेटा जैसा कि आपने खिर्ष्ट्री में देखा कि उसके बेटे में भी जन्म ले लिया है और उसमें भी शक्तिया तो क्यो ना पाप बेटे की जोड़ी मिलकर पूरी दुनिया को बचा है क्योंकि ऐसा कॉंसेट आज तक किसी फिल्म में भी नहीं लिया गया हालां कि कार्टूनिस्ट फिल्म में ऐसा देखने को मिला है जो हाल ही में रिली सुई थी दे लॉयन कींग जिसमें शारुख खान ने भी में इचेल दीजी हमने कितने सारे सुपर ही देखे हैं सबसे बुरी ड्रैस में क्रिश की लगती है अ अचक करिश को लड़ना होता है ज़्म्याना होता है कलाबाज कमें खानी होती है और चाने कितनी बार से लबबादे से जि़िश गिरता फिरता बचा उबादी दूसरा इतने गर्मिया पढ़ती है मुंबई मिली वो अपनी पत्नी नानी प्रियंका के साथ और बच्चे के साथ रहता है तो उसे हुमिडिटी नहीं होगी प्लीज यार उसकी ड्रेस बदल दीजिए इतने हमने मार्वल के सूपर हिरो दे के इतनी बहतरी ड्रेस बनाए गई है इस सूपर हिरो की ड्रेस में कुछ चेंजिस होने चाहिए और जैसा की क्रिष्थ्री में बेटा भी जन दे चुका है तो ऑव्यसी बात है दोनों बाप बेटे को दिखाया ही जाएगा तो कुछ अच्छी से युनीक सी ड्रेस इस बार राकेश रॉशन ला सकते हैं और ये भी स मिलहां से सोचना की इस पार आप किसकी कॉपी करने वाले हों पहलЛ फिल्मं में आपने स्पिलीबर्ड का आइडिया लिया दूसरी फिल्में आपका विलन भविश्य में देखने वाली मशीन बना बेटा इसे भी 2-3 से जादा होलिवोड फिल्मों में देखा जा चुका है तीसरी फिल्म में आपने कमाली कर दिया, आप म्यूटेंट लिया हैं। अब एक्समेन बुल्मरीन का कॉंसिप्ट कहां फिट होता है एक सोलो सूपर हीरो वाले काल में। कोशिश करिए कि इसे बैटमेन सिरीज की फिल्मों जैसा बनाएं। जहां बहुत जादा वीजूल एफेक्ट की ज़रूरत नहीं। बैटमेन सिरीज में क्रिस्टोफर नोलन दे फिल्में बनाएं। कुछ वैसा वैसा। अगर व्यसकों को नहीं बच्चों को ही टारगेट करना है। तो हल्क वाले मैनरिजम डाल दो खृष्में। आइरनमें वाले वर लाइनप भी बहुत अच्छे लगेंगे। अब चुंकि शत्तियों के मामले में वह थाइसा है तो कुछ वहां से ले लेना। बस मुटेंट मतलाना और कुछ भी करना। वेल दोस्तों यह जितना भी आइडिया, जितनी भी बाते हैं हमने आपको बताई क्या आप भी चीजों से सहमत हैं। कितनी बातों से आप सहमत हैं और इसमें और क्या अच्छे चेंजिस किये जा सकते हैं स्टोरी को, और इंट्रेस्टिंग बनाने के लिए। के भी दिमार्ग में कुछ आइज तो जरूर होंगे तीन-तीन फिल्में इसकी आप भी देख चुके हैं तो अब क्रिश 4 और क्रिश 5 में आप क्या नया देखने की एक्सपेक्टेशर कर रहे हैं वो नीचे कमेंट में जरूर शेयर करें हमारे साथ क्रिश 4 का टीजर कबा रहा है क्रिश 4 को एवेंजर्स की तर्च पर क्यों बनाया जा रहा है मैं आपका स्वागत करता हूँ बॉले गराद के फिल्मी गल्यारे में काफी समय से पूरी काइनात के वल दो लोगों को मिलाने में लगी हुई है रेतिक रोसन और दीबका पदुकोण फैन सिंदो सुपर स्टार को एक साथ देखने के लिए तरस गए है लेकिन अब उनकी मुराद पूरी हो चुकी है क्योंकि दीबका पदुकोण क्रिस रीज की अगली हिरोईन होगी अगर फिल्म में दीबका पदुकोण है तो उस मताबिक रोल भी होना चाहिए ऐसे में उनके लिए एक दमदार सुपर गल का किरदाल लिखा जा रहा है जो क्रिस की सुपर पाउर को पूरी तरह से टक कर दे सके इससे पहले क्रिस रीज में प्रिती जिन्टा, प्रियंका चौपरा और कंगना नरावत दिखाई दे चुकी है ऐसे में दीबका पदुकोण के साथ फिल्म की स्टार्डम को चार चान लग जाएगा वहीं दीबका को काफी समय बाद किसी ग्लैमर्स रोर में देखा जाएगा पहले अफवात ही कि इस फिल्म को संजे गुपता डारेट करेंगे लेकिन संजे गुपता ने साब कहा है कि मैं केवल इतना ही कह सकता हूँ कि मैं राइटिंग टीम का हिस्सा हूँ इसके अलावा फिल्म के बारे में जो भी फैसरा लेंगे वो राकेश रोसन लेंगे संजे गुपता ने रितिक रोसन के फिल्म काबिल का भी डारेक्शन किया था इस फिल्म में रितिक के साथ यामी गौतम लीड रोल में थे सुपर हीरो की कहानिया बच्चों में कैसे लाती हैं परिवर्तन। ऐसा कहा जाता है सुपर हीरो के पास दैबिये अत्वा अध्भुश सक्तिया होती हैं जो लोगों और समाज की भलाई के लिए काम करती हैं। सिनेमा जगत में ये काफी प्रचित हैं। फरिस्ता भी कहा जाता है इन फरिस्तों को बच्चों से लेकर बड़े तक बहुत पसंद करते हैं। जिसने बुरे लोगों को नहीं बुराई को जड़ से खत्म करने की कसम खाई थी। वो कोई और नहीं भारत का पहला सुपर हीरो सक्तिमान है। इसके बाद कई सुपर हीरो ने लोगों का दिल जीत लिया। बॉलिवूड के सुपर हीरोज में सबसे ज़्यादा पसंद किया गए थे मिस्टर इंडिया। क्योंकि वो एक साधारन इंसान से सुपर हीरो बनता है और बच्चों से बहुत प्यार करता है। मिस्टर इंडिया की साधगी उसे सबसे अलग बनाती है। मिस्टर इंडिया ये भी सिखाता है यदि हम खुद का आत्मिस्वास बनाए रखे तो मोगैंबो जैसे बुरी सक्तियों को आसानी से हरा सकते हैं। भले हमारे पास सुपर पाउर ना हो लेकिन अपने भीतर छुपे आत्मिस्वास के पाउर को पहचानना बहुत जोरी है। वैसे भारतिये सुपर हीरो में देखा जाये तो आरेमान, फ्लाइंग जट, जूनियर जी, रावन, क्रेस, मिस्टर इंडिया, सक्तिमान, तूफान इन्हें सबसे ज़्यादा पसंद किया गया है। अगर बाहर के सुपर में की बात किया जाये तो जैसे आरन में, स्पाइडर में, सुपर में, डेयर डेविल, बैट में, डोरे मोन, जैसे सुपर हीरोज को सबसे ज़्यादा लोगों ने पसंद किया है। यही वज़ा है कि राकेश रोशन क्रिश फूर का निर्मान करना चाहते हैं। इसलिए इस फिल्म का निर्वान Avengers Inventory War की तरज पर किया जाएगा माना जा रहा है कि इस साल के आंध तक इस फिल्म का टीजर भी राकेश रोशन क्रिश 4 के साथ क्रिश 5 क्यों वराना चाहते हैं और तलाग के बाद भी रितिक रोशन ने अपनी पत्नी सुजैन खान से रिष्टा क्यों नहीं तोड़ा नमस्कार दोस्तो मैं गरिमा सिंग आपका दिल से स्वागत है हमारे चैनल बॉलिग्राद स्टूडियोज की एक और नई वीडियो में दोस्तो ऐसे राजा मौली ने जब से बाहुबली के दो भाग बनाए हैं कई फिल्मकारों का सपना रहा है कि वो ऐसी ही फिल्म बनाएं राकेश रोशन ने भी अपनी हिट क्रिश सिरीज के लिए बाहुबली फॉर्मिला डूण लिया है जिहां बताया जा रहा है कि क्रिश 4 और क्रिश 5 को एक साथ लिखा जा रहा है और उसे एक साथ बना कर कुछ अंतिराल के बाद रिलीस किया जाएगा ठीक उसी तरह जैसे बाहूबली, पहले भाग को the beginning और दूसरे को conclusion के नाम से रिलीस किया गया था रितिक रोशन ने मुंबई में हुए एक कारिक्रम में हाल ही में कहा कि क्रिश फोर की तैयारियां शुरू हो चुकी है फिल्म के बारे में हालांकी वो कुछ भी कहने से बचते ही नज़र आए इस बारे में बताते हुए रितिक रोशन ने कहा कुछ नहीं बताने के लिए अभी बहुत समय है वैसे बॉलेवुट में बनते विगड़ते रिष्टों की कहानी तो अकसर देखने और सुनने को मिल ही जाती है लेकिन कुछ ऐसे रिष्टे भी होते हैं जो तूटने के बाद भी बने रहते हैं ऐसा ही कुछ रिष्टा है एक्टर रितिक रोशन और उनकी एक्स वाइफ सुजैन खान के बीच इन दोनों ने काफी संजीदगी से एक दूसरे से तलाक लिया था हालांकि रिष्टा कभी खट नहीं हुआ हाल ही में इस कपल के बीच में कमाल की केमिस्ट्री देखने को मिली ये दोनों पूरी फैमिली के साथ वेकेशन मनाने निकले थे इस दौरान किसी फैमिली मेंबर की ही तरह सुजैन ने इस वेकेशन की फोटो शेयर की है रिदिक रोशन अपने पूरे परिवार और एक्स वाइब सुजैन खान के साथ न्यू येर वेकेशन मनाने के लिए फ्रांस पहुंचे थे इस दोरान उनके दोनों बच्चे भी साथ दिखाई दिये इस ट्रिप में उन्होंने आल्स परवत में स्नो स्किंग भी की और काफी मस्ती भी की वहीं अब सभी इस वेकेशन से लोट आये हैं लेकिन मालूम होता है कि सुजैन इस मस्ती को काफी मिस कर रही है जिसके चलते हाल ही में उन्होंने इस vacation की बेहद शांदार तस्वीरे शेयर की हैं जिनमें वो अपने ex-pati रितिक रोशन के साथ तो दिखी रही है साथ में कई और लोग भी नज़र आ रही है इन तस्वीरों को caption भी काफी दिल्चस्प है उन्होंने लिखा है modern family, दो बेटे, एक मा और एक पिता, cousins और भाई बहन, grandparents, grand uncle, auntie और दो दोस्त नए रिष्टे और खुशियों से भरा हुआ दिल इन तस्वीरों के साथ सुजैन ने बेहत खुबसूरती से नए साल की शुब कामनाई दी है photos की बात करें तो इन में से एक में सुजैन, हृतिक और कुछ दोस्तों के साथ किसी बाढ़ में दिखाई दे रही है तो एक अन्य के वो एकस पती के साथ स्नोर स्कींग करती नज़रा रही है सुजैन रितिक की बेहन सुनेना रोशन के साथ भी काफी मस्ती करती हुई दिखाई दी इस vacation को रितिक रोशन के पता राकेश रोशन भी अपनी wife के साथ काफी enjoy करते दिखाई दिखाई दिये इन तस्वीरों और कैपशन को देखकर लगता ही नहीं कि सुजैन कभी रितिक से अलग भी हुई है बात करें इनके रिष्टे की तो सुजैन ने 1 नेवेंबर 2014 में रितिक रोशन से तलाक ले लिया था इस तलाक के पीछे कोई वज़ा साफ नहीं हो पाई लेकिन कयास कई तरह के लगाए जा रहे थे उसे दोरान रितिक और कंगना रनौत का विवाद हुआ था जिसके बाद इस तलाक को इस विवाद से जोड़ कर देखा गया लेकिन तलाक के बाद भी हर मुश्किल समय में सुजैन रितिक के साथ खड़ी नजल आई थी उन्होंने कई मौकों पर अपने एक्स पती को डिफेंट भी किया था तो दोस्तों आप कितना एक्साइटेड हैं क्रिश 4 और क्रिश 5 को लेकर नीचे कॉमेंट सेक्षन में जरूर बताएं कोरोना वाइरस की वज़ा से क्या फिर से लिखी जाएगी क्रिश 4 की कहानी क्या साथ साल पहले आई फिल्म क्रिश 3 में दिखाई गई थी कोरोना वाइरस की जलक नमस्कार दोस्तों मैं गरिमा सिंग आपका दिल से स्वागत है हमारे चैनल बॉलिग्राद स्टूडियोज की एक और नई वीडियो में रितिक रोशन की सूपर हिट सिरीज क्रिश फिर से एक बार सुर्ख्यों में आ गई है वज़ा है फिल्म में साथ साल पहले दिखाया गया वाइरस रितिक रोशन के पापा ने इस फिल्म की कहानी लिखी थी और इस कहानी में वाइरस अटैक एक एहम ट्रैक था फिल्म में दिखाया जाता है कि कैसे नामीबिया से शुरू हुआ एक वाइरस का असर मुंबई तक आ जाता है और लोग इस वाइरस के आतंक से मरने भी लगते हैं फिल्म में ये भी दिखाया जाता है कि मुंबई में फैला वाइरस बायलोजिकल वेपन था और इसे film में पैसा कमाने के लिए फैलाया गया था लेकिन इससे पहले कि film को में विलिन यानि की काल इसके एंटि डोड को बेचता क्रिश के पापा यानि की साइंटिस्ट रोहित इस वाईरस का एंटि डोज बना लेते हैं और इस तरह मुंबई को इसके कहर से बचा लेते हैं क्रिश्ट्री उस समय की ब्लॉक्बस्टर फिल्म रही थी और अब भी उसी तरह के हालाद बन चुके हैं लेकिन फर्क सिर्फ इतना है कि ये हमारी जिंदिगी से जुड़ चुका है सिर्फ फिल्मी परदे तक सीमित नहीं रह गया काफी लोग इस बात पर आरोप लगा रहे हैं कि कोरोना वाइरस भी लैब में ही तयार किया गया एक वाइरस है जिसे जान बूझ कर लैब से लीक किया गया बॉलिवुड के प्रेड्यूसर्स इस अबजेक्ट पर अफ फिल्म बनाने को लेकर भी काफी जादा एकसाइटिड नजर आ रहे हैं लेकिन अब सवाल ये उठता है कि जिस क्रिश 3 में पहले ही ऐसे मिलते जुलते वाइरस का ट्रैक दिखाया जा चुका है क्रिश के अगले इंस्टॉल्मेंट में इसी पैटर्न पर कोरोना वाइरस की कहानी शामिल की जाएगी राकेश रोशन तो काफी लंबे समय से क्रिश 4 के लिए ट्राई कर रहे हैं इसकी कहानी पर लगातार काम कर रहे हैं और अब जो हालात बन चुके हैं इस लिहास से देखा जाए तो क्रिश 4 के सूपर हीरो पर कोरोना वाइरस की कहानी काफी जम सकती है अगर देखा जाए तो पिछले कुछ अरसे में रितिक रोशन का स्टार्डम भी काफी बढ़ा है काबिल फिल्म हो चाहे सूपर थर्टी इन फिल्मों से रितिक रोशन इंडस्ट्री के एक नए सूपरस्टार के तौर पर उभरे हैं क्रिश 4 रितिक की एक ऐसी मच अवेटेड फिल्म है जिसके लिए लोग काफी बेकरार हैं हालांकि राकेश रोशन इस बात से काफी ज़्यादा गुसा भी है कि कुछ लोग कोरोना वाइरस के नाम पर रितिक रोशन की पहली फिल्म कहोना प्यार है को इन कैश करना चाहते हैं अब साथ ही ये देखना भी काफी इंट्रेस्टिंग होगा जब कोरोना वाइरस का कहर ठमेगा तब क्या राकेश रोशन क्रिश 4 की कहानी में इस खतरनाक सच्चाई और इस वाइरस को शामिल करते हैं या नहीं आपको क्या लगता है क्रिश फोर की कहानी में कोरोना वाइरस को शामिल करना चाहिए अगर इसे शामिल किया जाता है तो क्या ये फिल्म के लिए प्लस पॉइंट होगा? क्रिस फोर का टीजर कब आ रहा है? क्रिस फोर को एवेंजर्स की तर्च पर क्यों बनाया जा रहा है? मैं आपका स्वागत करता हूँ बॉले गराद के फिल्मी गल्यारे में काफी समय से पूरी काइनात के वल दो लोगों को मिलाने में लगी हुई है रेतिक रोसन और दीबका पदुकोण फैंस इन दो सुपर स्टार को एक साथ देखने के लिए तरस गये हैं लेकिन अब उनकी मुराद पूरी हो चुकी है क्योंकि दीबका पदुकोण क्रिस रीज की अगली हिरोईन होगी अगर फिल्म में दीबका पदुकोण है तो उस मताबिक रोल भी होना चाहि ऐसे में उनके लिए एक दमदार सुपर गल का किरदार लिखा जा रहा है जो क्रिस की सुपर पाउर को पूरी तरह से टक कर दे सके इससे पहले क्रिस रीज में प्रिती जिंटा, प्रियंका चौपडा और कंगना नरावत दिखाई दे चुकी है ऐसे में दीबका गुपता ने साब कहा है कि मैं केवल इतना ही कह सकता हूं कि मैं राइटिंग टीम का हिस्सा हूँ, इसके अलावा फिल्म के बारे में जो भी फैसरा लेंगे वो राकेश रोशन लेंगे, संजे गुपता ने रितिक रोशन के फिल्म काभिल का भी डारेक्शन किया था, इस में रितिक के साथ यामी गौतम लीड रोल में थे, सुपर हिरो की कहानियां बच्चों में कैसे लाती हैं परिवर्तन, ऐसा कहा जाता है सुपर हिरो के पास दैबियें अत्वा अध्भुस सक्तिया होती हैं, जो लोगों और समाज की भलाई के लिए काम करती हैं, सिनेमा जड़ से खत्म करने की कसम खाई थी, वो कोई और नहीं भारत का पहला सुपर हिरो सक्तिमान है, इसके बाद कई सुपर हिरो ने लोगों का दिल जीत लिया, बॉलिवड के सुपर हिरोज में सबसे ज्यादा पसंद किया गए थे मिस्टर इंडिया, क्योंकि वो एक साधारा इनसान से सुपर हिरो बनता है, और बच्चों से बहुत प्यार करता है, मिस्टर इंडिया की साधगी उसे सबसे अलग बनाती है, मिस्टर इंडिया ये भी सिखाता है, यदि हम खुद का आत्मिस्वास बनाए रखे तो मोगैंबो जैसे बुरी सक्तियों को आसानी से हरा सक भले हमारे पास सुपर पाउर ना हो, लेकिन अपने भीतर छुपे आत्मिस्वास के पाउर को पहचानना बहुत जोरी है, वैसे भारतिये सुपर हिरो में देखा जाये तो आर्मान, फ्लाइंग जट, जूनियर जी, रावन, क्रेस, मिस्टर इंडिया, सक्तिमान, तूफान इन्हें सबसे ज़्यादा पसंद किया गया है, अगर बाहर के सुपर में की बात किया जाये तो जैसे आरन में, स्पाइडर में, सुपर में, डेयर डेविल, बैट में, डोरे मोन, जैसे सुपर हिरोज को सबसे ज़्यादा लोगों ने पसंद किया है, यही वज़ा है कि रा इन्मिट्री वार की तर्ज पर किया जाएगा माना जा रहा है कि इस साल के अंध तक इस फिल्म का टीजर भी लॉंच कर दिया जाएगा आज की लिए बस इतना ही ये वो कुछ भारतिया फिल्में है जो सूपर हीरो के जॉनर में बनी है दोस्तो अब भावे जोशी में भले ही सूपर हीरो वाली कोई पावर ना हो पर वो बैटमैन जैसे सूपर हीरो तो है ही जिसमें कोई दैव्य शक्तिया नहीं है लेकिन उसने खुद को अभ्यास कर करके इस लायक बनाया है भारत में अब निरंतर सूपर हीरो वाली मूवीज बन रही है लेकिन अमेरिकी सूपर ही सबसे पहली फिल्म रोहित नाम के एक लड़के की कहानी थी जो उम्र में तो बड़ा हो जाता है लेकिन उसका दिमाग बच्चे जैसा ही रहता है और इस वज़े से उसे सभी लोग परिशान करते हैं लेकिन एक दिन एक एलियन धर्ती पर आता है वो है जादू और वो रोहित को असीम शक्तियां दे कर जाता है दूसरी और तीसरी फिल्म रोहित के बेटे के बारे में होती है तूकि रोहित की मा कृष्ण की बहुत बड़ी भक्त होती है और रोहित को शक्ती दे के जाने वाले एलियन जादू का रंग भी नीला होता है इसलिए वो उसका नाम कृष्णा ही रखती है और अपने पिता की तरह ही उसमें काफी सारी शक्तिया होती है और जब वो मास पहन कर लोगों की मदद करने के लिए उतरता है तो उसे लोग कृष्ण कहते हैं और अब इसी कृष्ण सीरीज में ताजी हलचल हो रही है और वो ये कि डिरेक्टर इन सिद्ध की देखने को मिल सकते हैं कुछ रिपोर्ट्स में ऐसा कहा गया है अगर उनकी कास्टिंग फाइनल है तो अभी ये तैन ही है कि वो किस रोल में नजर आएंगे अब वो सल्मान खान की किक फिल्म में विलन के रोल में थे और उन्होंने वो किरेदार बहुत ही भ अलग हिस्सों में बांट दिया गया था जिसमें पहला हिस्सा आच चुका है और दूसरा आएगा जैसे बाहु बली एक और दो में था आखिर दूसरे हिस्से में होगा क्या इसकी इतनी जादा एक्साइटमेंट थी लोगों में कि बाहु बली टू ने पहली फिल्म के इतन ने जा रहे रितिक रोशन के कॉस्ट्यूम डिजाइनर और स्टाइलिस गैविन मिगेल हो सकते हैं। इन्होंने ही क्रिस्थ्री में कंगना के केरेदार काया के कपड़े डिजाइन किये थे जो रबर लेक्टेक्स से बनाए गए थे। इन दोनों फिल्मों के स्टन्ट और स्पेशल इफेक्ट्स के लिए इंटरनाशनल क्रू को बुलाए जाएगा। अब देखना होगा कि राकेश किन हॉलिवूट फिल्म के क्रू को बुलाते हैं। क्रिश 3 के बिएफेक्स तो उन्होंने शारुखान की कंपनी रेट चिलिस से बनवाए थे। बताया जाता है कि अगली दोनों फिल्मों के लिए किसी नई एक्टर्स की एंटरी होगी। इससे पहले क्रिश सीरीज की फिल्मों में प्रिती जिंटा और प्रेंग का चोपड़ा जैसी फीमेल लीड रही है। अब कहानी क्रिश के बेटे से शुरू होगी तो उसके लिए किसी नई हिरोईन को जरू लाया जाएगा। क्रिश 4 की रिलीज जेट की घोशना भी राकेश रोशन ने कर दी है। वो 2020 के क्रिश्मस पर इसकी रिलीज जेट का टार्गेट लेकर चल रहे हैं। लेकिन ये डिपेंड करेगा कि तब किसी बड़े सूपरस्टार की फिल्म तो नहीं रिलीज हो रही। या फिर उनकी फिल्म की शूटिंग कब तक खत्म हो जाएगी। अभी दोनों फिल्मों की स्क्रिप्ट लिखी जा रही है। सीरीज की पिछली फिल्मों की राइटिंग टीम में हनी इरानी, रॉबिन भट, राकेश रोशन, सचिन भॉमिक, संजय मासूम और आकरश खुराना जैसे लोग रहे हैं। लेकिन इस बार स्टोरी, स्क्रीन प्ले और डालॉग्स किसके होंगे अभी ये कुछ नहीं पता। प्रिश की हिरोईन, फिल्म कोई मिल गया से शुरू हुआ सुपर हीरो कृषन का सफर अब सिरीज की चौथी फिल्म तक आपहुचा है। प्रितिक रोशन स्टारर इस फ्रेंचाइजी की चौथी फिल्म क्रिश फोर 2020 में क्रिस्मस के मौके पर रिलीस की जाएगी। लेकिन यहां मुद्दा ये उठता है कि बॉलिवुड की एक्ट्रिस के बीच कौन बनेगी क्रिश की हिरोईन। दरसल पूरे मुकाबले का पैच ये है कि जो भी एक्ट्रिस अब तक क्रिश की हिरोईन बनी है उसकी परसनल या प्रोफेशनल लाइफ में भूचाल जरूर आया है। प्रिधी जंटा और नैस वाडिया के किस्से से लेकर खुद रितिक और कंगना के किस्से तो बॉलिवुड फिल्मों के फैंस को जुबानी याद हो चुके हैं। लेकिन ट्रैड पंडित बता रहे हैं कि इस बार क्रिश की हिरोईन बनने के लिए दिपिका पादुकोन का नाम रेस में सबसे आगे हैं। लेकिन कैट्रीना भी है कॉम्पिटीशन में। क्रिश 4 के ऐलान की सबसे ज़्यादा खुशी इस फ्रेंचाइजी के डाइ हार्ड फैंस को हो रही है। डॉक्टर संजे महरा से शुरू हुई ये कहानी उनके बेटे रोहित से लेकर उसके बेटे क्रिशना तक होते हुए अब क्रिशना के बेटे रोहित तक आप पहुँची है। यानि की फिल्म की कहानी अब चौथी पीडी से शुरू होगी। जी हाँ, पिछली फिल्म यानि की क्रिश 3 में क्रिशना और प्रिया ने अपने बेटे का नाम उसके बाबा के नाम पर रोहित महरा ही रखा था। क्रिश 4 के रिलीज होने के वक्त ये फ्रेंचाइजी 15 साल का सफर तैकर लेगी। 2003 में रिलीज हुई कोई मिल गया से लेकर अब तक क्रिश की सफलता को कैश कराने के लिए तमाम प्रेडियूसर्स ने सूपर हीरो फिल्म में बनाने की कोशिश की लेकिन दूसरा कोई सूपर हीरो बॉलिवुड के शोकीनों का दिल नहीं जीत पाया है। सूपर हीरो सिरीज की आखरी फ्लॉफ फिल्म रही टाइगर श्रॉफ की फ्लाइंग जट। दिलचस्प बात तो ये है कि टाइगर के पिता यानि की जैकी श्रॉफ ने ही बॉलिवुड में सूपर हीरो सिनेमा की शुरुवात की थी फिल्म शिवा का इंसाफ से जो की के पत्तों की तरह भी खर गई इसके बाद शारुख खान ने करीब 150 करोड रुपे खर्च करके खुद सूपर हीरो बनने की कोशिश की फिल्म रावन में फिल्म का बॉक्स ऑफिस पर हर्च क्या रहा इसका अंदाजा इसी बात से लगाया जा सकता है कि इसके डिरेक्टर य बाहुबली की तरज पर शूट किया जाएगा तो जाहिर से बात है कि लोगों को फिल्म से उम्मीदे काफी जादा है और राकेश रोशन ने भी कहा है कि वो फैंस को कुछ नया देना चाहते हैं कुछ इंट्रेस्टिंग देना चाहते हैं जिसके लिए रितिक रोशन अपन करने वाले हैं और दोस्तों अगर यह सच में होता है तो यह फिल्म काफी इंट्रेस्टिंग होने वाली है दोस्तों इन दिनों आने वाली कई बड़ी फिल्मों को लेकर जबर्दस चरजा चल रहे हैं इन्हीं फिल्मों में से एक है व्रितिक रोशन की आने वाली फिल्म प क्रिप पर काम कर रहे हैं हाल ही में खबर थी कि फिल्म में प्रियंका चोप्रा और केट्रीना कैफ में से कोई एक या फिर दोनों ही फिल्म की लीर हिरोईं के तोर पर फाइनल हो सकती है इसके बाद खुद राकेश रोशन ने क्रिश फोर्ड की स्टार कास्ट को लेकर जबर् होगी हालांकि अन्होंने ये भी कहा है कि अभी मैं यह नहीं कह सकता हूं कि फिल्म में उनका रोल कितना ल,, राकेश रोशन ने पहले ही प्रियंका को याद करते हुए बताया कि जब वो प्रियंका के साथ कृष में कांब कर रहे थे तब उन्हें नहीं लगा था कि वो इंटरनेशनल स्टार बन जाएंगी लेकिन उन्हें ये जरूर लगा था कि बॉलेवुड की नमबर वन हिरोईन हमेशा रहेंगी बता दे कि हाल ही में खबर आई थी कि राकेश रोशन या तो क्रिश 4 को दो पार्ट में बनाने की सोच रहे हैं या फिर वो एक साथ दो स्क्रिप्ट पर काम कर रहे हैं जिन में से एक होगी क्रिश 4 और दूसरी होगी क्रिश 5 माना जा रहा है कि दोनों फिल्मों की शूटिंग साथ ही साथ होगी और इसे एक साल के अंतर में ही रिलीज किया जाएगा यानि कि 2020 और 2021 रितिक रोशन के क्रिश थमाके के साथ पक्का होगा दोस्तों बताया जा रहा है कि ये फिल्म अब तक की सबसे बड़ी एक्शन फिल्म होगी तो चलिए इसी बात पर जानते हैं क्रिश फोर से जुड़ी कुछ बेहत दिल्चस्प बाते दोस्तों सबसे पहला सवाल है कि आइडिया कैसे आया सूत्रों की माने तो राकेश रोशन को क्रिश फोर का आइडिया तब आया जब उन्हें उनकी पत्नी ने भगवान गनेश की एक तस्वीर दिखाई जहां भगवान गनेश ने क्रिश वाली मास्क पहनी थी दोस्तों वही इस बार एक्शन और भी धमाकेदार होने वाले हैं जिहां फिल्म में एक्शन सीन्स कोरियोग्राफ करने के लिए हॉलिवूड एक्शन डायेक्टर्स को लाया जाएगा एक्शन के मामले में फिल्म अलग स्थर पर जाएगी ऐसा निर्माताओं का मानना है दोस्तों वहीं सूपर हिट फ्रेंचाइजी क्रिश क्रिश 3 दोनों ही फिल्में सूपर हिट रही है और कमाई के मामले में बॉक्स ओफिस पर धमाका किया है लिहाज़ा क्रिश 4 को और भी बड़े स्थर पर तयार किया जा रहा है दोस्तों वहीं राकेश रोशन ने कहा था कि उनकी फिल्म में बॉलिवूड की A-List हिरोईन होगी और हिरोईन का किरदार काफी दमदार होगा हाला कि निर्देशक ने अभी नाम बाहर नहीं किया है बता दे रितिक फिल्म में न्यू कमर को चाते है हाला कि इस फिल्म में प्रियंका का नाम फाइनल हो चुका है दोस्तो क्रिश फ्रेंचाइजी के निर्देशक राकेश रोशन का मानना है कि फिलहाल भारत में लोग फीमेल सूपर हीरो की फिल्म नहीं देखेंगे और इसी कारण से वो क्रिश फोर को हिरोईन केंदरित फिल्म नहीं बना सकते क्योंकि फैंस को वो पसंद नहीं आएगी दोस्तो वहीं इस बार विलन भी दमदार होने वाला है जहां सूत्रों की माने तो फिल्म के विलन का जैसा किरदार लिखा गया है उसमें नवाज परफेक्ट बैठते हैं राकेश रोशन और फिल्म की बाकी टीम चाहती है कि विलन का किरदार कोई दमदार एक्टर ही निभाए और ऐसे में सभी की उम्मीदें नवाज उद्दीन सिद्धी की पराकर ठीकी है दोस्तों वहीं अगर बात करें क्रिश 4 की रिलीस डेट की तो निर्दीशक राकेश रोशन ने रितिक की बहु प्रतिक्षित फिल्म और सूपर हिट फ्रेंचाइजज लिक्रिश की चोन धी फिल्म क्रिश 4 की रिलीस डेट घोशना कर दी है फिल्म साल 2020 के क्रिस्मस पर रिलीज होने वाली है दोस्तों वहीं बात आई डबल धमा का जिहां हाल ही में खबर आई थी कि राकेश रोशन या तो क्रिश फोर को दो पार्ट में बनाने की सोच रहे हैं या फिर वो एक साथ दो स्क्रिप्ट पर काम कर रहे हैं जिन में से एक होगी क्रिश फोर और दूसरी होगी क्रिश फाइफ माना जा रहा है कि दोनों फिल्मों की शूटिंग साथ ही साथ होगी दोस्तों वहीं दो-दो एक्ट्रिस का भी नाम सामने आ रहा है जिहां इस फिल्म में दो एक्ट्रिस का नाम एक साथ नज़र आ रहा था क्रिश फोर्ड में दो एक्ट्रिसेस स्क्रीन शेयर करती नज़र आएंगी माना जा रहा है कि प्रियंका के अलावा इस फिल्म में केट्रीना भी नज़र आ सकती है हालां कि अभी इसे लेकर कुछ डिसाइट नहीं हुआ है तो उस्तों वहीं सबसे बड़ी एक्शन फिल्म बनने वाली है जी हाँ फिल्म कृष्ट सबसे ज़ादा कमाने वाली एक्शन फिल्मों में शामिल है और कृष्ट 4 और कृष्ट 5 भी ऐसा ही करेगी माना ये भी जा रहा है कि बड़े बजट पर तयार की जा रही ये फिल्म अब तक की सबसे तगडी एक्शन फिल्म होने वाली है तो उस्तो वहीं अगर विलन की बात करें तो पिछली बार क्रिश के विलन थे विवे कोब रोएं लेकिन इस बार क्रिश की स्टार कास्ट अभी से धमाके कर रही है और माना जा रहा है कि क्रिश 4 के विलन के लिए नवाजद दीन सिद्धिकी को अप्रोच किया गया है और उन्होंने हाँ भी कर दी है दोस्तो गौर तलब है कि नवाजुद्दीन सिद्धी की इससे पहले भी सल्मान खान को किक और बजरंगे भायजान में खा चुके हैं दोस्तो क्रिश्ट 3 2013 की बॉलीवुड की सूपर हीरो क्रिश्णा की विज्ञान कलपना फिल्म है फिल्म के निर्माता निर्देशक राकेश रोशन है फिल्म कोई मिल गया 2003 के नायक रोहित और क्रिश 2006 के सूपर नायक क्रिश्णा की कहानी को आगे बढ़ाती है इसकी दोनों पूर फिल्मों ने अच्छी सफलता प्राप की थी फिल्म को पहले 3D प्रारूप में जारी करना तै किया था हालांकि समय की कमी के कारण इसे 3D में रुपांतरित किये बिना राकेश रोशन ने बाद में पुस्टी की कि फिल्म को केवल टूडी में ही जारी किया जाएगा फिल्म विश्वर में 1 नवेंबर 2013 को जारी की गई क्रिश 3 को समालोचकों से सकरात्मक समिक्षाए मिली है फिल्म में रृतिक रोशन ने च्रिपल रोल अदा किया था और फिल्म ने 240 करोड 50 लाग का कारोबार किया था पिछली फिल्म में आपने देखा सिध्धान तार्य को हडाकर क्रिश अपने पापा रोहित महरा को उसकी कैट से चुड़ा कर घर ले जाता है इस फिल्म के कहानी यहीं से शुरू होती है क्रिश यानी क्रिश महरा अब अपनी दुनिया में लोट आया है जहां वो अपनी खुबसूरत पतनी प्रिया महरा के साथ बहुत खुश है रोहित भी अब अपने बेटे बहु के साथ रहे कर अपने प्रियोग जारी रखे हुए है प्रिया एक न्यूस चैनल में एंकर है और क्रिशना किसी नोकरी पर टिक ही नहीं पाता क्रिश हर उस जगे मौजूद हो जाता है जहां किसी मुसीबत में फसे इंसान को उसकी जरूरत है भले ही इसके लिए उसे नोकरी से ही गायब क्यों ना होना पड़े और यही वज़़े है कि हर नोकरी पर वो चन्द दिन ही टिक पाता है प्रिया को क्रिश की असलियत मालूम है यही वज़़े है कि उसके हर कदम पर उसका साथ देती है दूसरी ओर काल दुनिया से इंसानों को खत्म करने की नापाक साजिश रच रहा है काल ने अपने डिने और जानवरों के डिने से ऐसे अमानव बनाए है जो उसकी तरह सोचते हैं और उसके इशारों पर चलते है इनी में काया यानि कंगना रनावत भी शामिल है जो काल से मिली शक्तियों के चलते पल भर में अपना रूप बदल सकती है काल दुनिया को तबहा करने के लिए एक ऐसा वाइरस तयार करता है जो इनसानों को मिटाने के मकसद से तयार करवाया गया है काल के बनाए एमानव इस वाइरस को मुंबई में फैलाते हैं जहां रोहित महरा और क्रिश इस वाइरस की तोड़ खोजने में काम्याब होते हैं काल के इशारे पर काम करने वाली काया और उसके बनाए एमानव रोहित महरा और क्रिश को मारने मुंबई पहुँच जाते हैं दोस्तो खबरे थी कि इस फ्रेंचाइजी का अगला भाग क्रिश फोर जल्द ही बनने वाला है लेकिन अब खबर है कि पिता बेटे की जोड़ी में कुछ क्रिएटिव को लेकर मत भेद है इसलिए ये भाग बनने में देरी हो रही है दोस्तो सूत्र के मताबिक रितिक अपने पिता की सला नहीं ले रहे हैं रितिक के कुछ अलग विचार है कि कैसे स्क्रिप्ट होनी चाहिए और किस तरह की कास्ट इसमें काम करनी चाहिए रितिक एक अच्छे अभिनीता के रूप में सामने आये है और आज के सीनेमा को वो बहतर समझते हैं वे अपने निर्देशक पिता से चाहते हैं कि वो इस पार कुछ समझदारी वाली फिल्म बनाएं जोसे देखकर दर्शक समझ पाएं साथ ही कास्टिंग को लेकर भी उनके बीच काफी मतभेद चल रहा है दोस्तो क्रिश 4 को बाहुबली की तरश पर इसलिए बनाया जा रहा है क्योंकि जब से बाहुबली रिलीस हुई है हर फिल्म निर्माता बाहुबली को एक आइकन के रूप में देखते आ रहे हैं और इसलिए हर फिल्म मेकर चाहता है कि उसकी फिल्म बाहुबली की तरह भव्य हो। इसलिए राकेश रोशन बाहुबली वाला फॉर्मुला अपना रहे हैं। वो क्रिश 4 और क्रिश 5 दोनों को एक साथ शूट करेंगे। लेकिन क्रिश 4 को वो पहले रिलीज करेंगे। बाहुबली जैसा भव्य सेट क्रिश 4 और क्रिश 5 के लिए बनाया जाएगा। जैसा कि हमारे इंडियन मैथलोजी में हमारे बजरंग बली यानि की हनुमान जी पहले सूपर हीरो हैं। हनुमान के केरेक्चर को ही केंदर में रखकर आज तक सूपर हीरो की कल्पना की गई है। परंतु इस बार लोड गनेशा के सूपर नैचुरल पावर का एडपेशन क्रिश 4 और क्रिश 5 में किया जाएगा। ऐसा गुप्त सूत्रो का मानना है। परंतु अभी तक फिल्म मेकर्स ने इस फिल्म की स्टोरी को रिविल नहीं किया है। लेकिन माना जा रहा है कि ये फिल्म भारत की सबसे बड़ी सूपर हीरो वाली फिल्म बनने जा रही है। ये वही फिल्म है जिसने फिल्म इंडस्ट्री को हॉलिवूट लेवल पर लाकर खड़ा कर दिया रितिक रोशन एक ऐसे एक्टर है जो सिर्फ अभीने के लिए ही नहीं बलकि डांस के साथ साथ सूपर क्यूट स्टाइलिस्ट हीरो के रूप में जाने जाते हैं अगर मीडिया रिपोर्ट्स की बात मानें तो कहा जा रहा है कि ये फिल्म बॉक्स ओफिस पर दो हसार करोड का बिजनिस कर लेगी और अब बॉलिवूट की गरिमा भी हॉलिवूट के सूपर नेचरल फिल्मों जैसी हो गई है इसलिए क्रिश 4 और क्रिश 5 को लेकर कोहराम मचा हुआ है आप लोगों को फिल्म का कितना बेसबरी से इंतजार है और आपके अकॉर्डिंग क्रिश की हिरोईन कौन होनी चाहिए अपना जवाब मुझे कमेंट करके जरूर बताएं साथ ही साथ वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूले और देखते रहिए हमारा चैनल बॉलिग्राद स्टूडियोज क्रिश 4 की शूटिंग में क्यूं हो रही है देरी और कब से शुरू होगी फिल्म की शूटिंग नमस्कार दोस्तों मैं गरिमा सिंग और आप सभी का दिल से स्वागत है हमारे चैनल बॉलिग्राद स्टूडियोज की एक और नई वीडियो में दोस्तों बॉलिवूड अभिनेता रितिक रोशन ने कहा कि वो जल्द ही सूपर हीरो पर आधारित फिल्म क्रिश की चौथी कड़ी पर काम शुरू करने वाले हैं इस फिल्म की पहली कड़ी कोई मिल गया थी जिसका निर्देशन उनके पिता राकेश रोशन ने 2003 में किया था इसके बाद 2006 में क्रिश और 2013 में क्रिश थ्री आई रितिक रोशन ने 2017 में सूपर हीरो पर आधारित इस फिल्म की अगली कड़ी बनाने का फैसला किया हाल ही वार फिल्म में नजर आये अभिनेता रितिक रोशन ने कहा कि वो इस फिल्म की कड़ी को लेकर काफी जादा उत्साहित है जिसे उनके पिता की खराब सेहत की वज़े से टाल दिया गया था आपको बता दें कि रितिक रोशन ने पी टी आई भाशा से कहा फिल्म वार के बाद मैं अपने पिता के साथ बैठूंगा और सभी के साथ मिलकर क्रिश फोर पर दोबारा काम शुरू करेंगे पापा की सेहत के मद्दे नजर हमने इस से थोड़ा किनारा कर लिया था लेकिन अब वो बहतर हैं हम इस पर एक बार फिर काम शुरू करेंगे कलोते सुपर हिट सुपर हीरो से इश्ग कौन लड़ाएगा कौन सा सुपर हीरो है अक्ट्रेसे से लिए पनौती और इस सुपर हीरो की हिरोईन बनने के लिए कौन सी एक्ट्रिस लगाएगी अपने करियर को दाओं पर नमस्कार दोस्तो मैं गरिमा सिंग और आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल बॉलिग्राद स्टूडियोज की एक और नई वीडियो में दोस्तो हिंदी सिनेमा में जकी शौफ से लेकर टाइगर शौफ तक के बीच तमाम एक्टरस ने सूपर हीरो बनने की कोशिश की पर सूपर हीट रहा तो बस एक सूपर हीरो यानि की कृश पर इसकी हीरोईन फिल्म कोई मिल गया से शुरू हुआ सूपर हीरो कृशन का सफर अब सिरीज की चौथी फिल्म तक आ पहुंचा है प्रितिक रोशन स्टारर इस फ्रेंचाइजी की चौथी फिल्म कृश फोर 2020 में क्रिसमस के मौके पर रिलीस की जाएगी लेकिन यहां मुद्दा ये उठता है कि बॉलिवुड की एक्ट्रेस के बीच कौन बनेगी क्रिश की हिरोईन दरसल पूरे मुकाबले का पैच ये है कि जो भी एक्ट्रेस अब तक क्रिश की हिरोईन बनी है उसकी परसनल या प्रोफेशनल लाइफ में भूचाल जरूर आया है पिछली फिल्म में प्रिया बनी प्रियंका चोपड़ा मा बन चुकी थी लिहाजा उनके अब हिरोईन बनने के चांस नहीं है लेकिन ट्रेट पंडित बता रहे हैं कि इस बार क्रिश की हिरोईन बनने के लिए दिपिका पादुकोन का नाम रेस में सबसे आगे है लेकिन केट्रीना भी है कॉम्पिटीशन में क्रिश 4 के एलान की सबसे ज़्यादा खुशी इस फ्रेंचाइजी के डाइ हार्ड फैंस को हो रही है डॉक्टर संजे महरा से शुरू हुई ये कहानी उनके बेटे रोहित से लेकर उसके बेटे क्रिशना तक होते हुए अब क्रिशना के बेटे रोहित तक आ पहुँची है यानि की फिल्म की कहानी अब चौथी पीडी से शुरू होगी जी हाँ पिछली फिल्म याने की क्रिश 3 में क्रिशना और प्रिया ने अपने बेटे का नाम उसके बाबा के नाम पर रोहित महरा ही रखा था क्रिश 4 के रिलीज होने के वक्त ये फ्रेंचाइजी 15 साल का सफर तैकर लेगी 2003 में रिलीज हुई कोई मिल गया से लेकर अब तक क्रिश की सफलता को कैश कराने के लिए तमाम प्रेडियूसर्स ने सूपर हीरो फिल्म में बनाने की कोशिश की लेकिन दूसरा कोई सूपर हीरो बॉलिवुड के शोकीनों का दिल नहीं जीत पाया है सूपर हीरो सिरीज की आखरी फ्लॉप फिल्म रही टाइगर श्रॉफ की फ्लाइंग जट दिल्चस्प बात तो ये है कि टाइगर के पिता यानिकी जैकी श्रॉफ ने ही बॉलिवुड में सूपर हीरो सिनेमा की शुरुवात की थी फिल्म शिवा का इंसाफ से जोकी देश में बनी पहली हिंदी 3D फिल्म भी थी 2008 में गोल्डी बहल ने अभिशेक बच्चन को लेकर एक सूपर हीरो द्रोन गड़ने की कोशिश की थी पर 60 करोड रुपे खर्च करके भी बॉक्स ओफिस पर फिल्म ताश के पत्तों की तरह भी खर गई इसके बाद शारुख खान ने करीब 150 करोड रुपे खर्च करके खुद सूपर हीरो बनने की कोशिश की फिल्म रावन में फिल्म का बॉक्स ओफिस पर हर्श क्या रहा इसका अंदाजा इसी बात से लगाया जा सकता है कि इसके डिरेक्टर यानि कि अनुवफ सिना के साथ 5 साल तक कोई बड़ा एक्टर काम करने को तैयार नहीं हुआ जिसके बाद वो नए चेहरे के साथ अपनी फिल्म तुम बिन का सीक्वल लेकर आए और वही माना जा रहा है कि क्रिश 4 को इस बार बाहुबली की तरज पर शूट किया जाएगा तो जाहिर से बात है कि लोगों को फिल्म से उम्मीदे काफी जादा है और राकेश रोशन ने भी कहा है कि वो फैंस को कुछ नया देना चाहते हैं कुछ उन्होंने बताया था कि वो अपने बच्चों से वीडियो केम्स के जरिये विलेंस कैसे हो सकते हैं उनके बारे में नौलिज ले रहे हैं क्योंकि ये भी माना जा रहा है कि इस बार क्रिश 4 में रितिक रोशन विलें और हीरो दोनों का रोल खुद ही प्ले करने वाले हैं औ क्रिश 4 राकेश रोशन आज कल तीजी से क्रिश 4 की स्क्रिप्ट पर काम कर रहे हैं हाल ही में खबर थी कि फिल्म में प्रियंका चोप्रा और केट्रीना कैफ में से कोई एक या फिर दोनों ही फिल्म की लीर हिरोईन के तोर पर फाइनल हो सकती है इसके बाद खुद अज़ाज को लेकर जबर्दस खुलासा किया है निर्माता और देशक राकेश रोशन ने बताया कि क्रिश में प्रियंका चोप्रा के तो आफ काम करना काफी मज़ेदार रहा उन्होंने ये कि प्रियंका क्रिश 4 में भी जरूर होगी हाला कि उन्होंने यह ने भी कहा है कि अभी मैं यह नहीं कह सकता हूं कि फिल्म में उनका रोल कितना लंबा होगा राकेश जोल शोषन ने पहले ही प्रियंका को याद करते हुए बताया कि जब वो प्रियंका के साथ कृश में काम कर रहे थे तब उन्हें नहीं लगा था कि वो इंटरनेशनल स्टार बन जाएंगी लेकिन उन्हें ये जरूर लगा था कि बॉलिवुड की नमबर वन हिरोईन हमेशा रहेंगी बता दे कि हाल ही में खबर आई थी कि राकेश रोशन या तो क्रिश 4 को दो पार्ट में बनाने की सोच रहे हैं या फिर वो एक साथ दो स्क्रिप्ट पर काम कर रहे हैं जिन में से एक होगी क्रिश 4 और दूसरी होगी क्रिश 5 माना जा रहा है कि दोनों फिल्मों की शूटिंग साथ ही साथ होगी और इसे एक साल के अंतर में ही रिलीज किया जाएगा यानि की 2020 और 2021 रितिक रोशन के क्रिश दमाके के साथ पक्का होगा दोस्तों बताया जा रहा है कि ये फिल्म अब तक की सबसे बड़ी एक्शन फिल्म होगी तो चलिए इसी बात पर जानते हैं क्रिश 4 से जुड़ी कुछ बेहत दिल्चस्प बाते दोस्तों सबसे पहले सवाल है कि आइडिया कैसे आया सूत्रों की माने तो राकेश रोशन को क्रिश 4 का आइडिया तब आया जब उन्हें उनकी पत्नी ने भगवान गनेश की एक तस्वीर दिखाई जहां भगवान गनेश ने क्रिश वाली मास्क पहने थी दोस्तों वहीं इस बार एक्शन और भी धमाकेदार होने वाले हैं जहां फिल्म में एक्शन सीन्स कोरियोग्राफ करने के लिए हॉलिवोड एक्शन डायेक्टर्स को लाया जाएगा एक्शन के मामले में फिल्म अलग स्थर पर जाएगी ऐसा निर्माताओं का मानना है दोस्तों वहीं सूपर हिट फ्रेंचाईजी क्रिश क्रिश 3 दोनों ही फिल्में सूपर हिट रही हैं और कमाई के मामले में बॉक्स ओफिस पर धमाका किया है लिहाज़ा क्रिश 4 को और भी बड़े स्थर पर तयार किया जा रहा है दोस्तो वहीं राकेश रोशन ने कहा था कि उनकी फिल्म में बॉलिवूट की A-List हिरोईन होगी और हिरोईन का किरदार काफी दमदार होगा आला कि निर्देशक ने अभी नाम बाहर नहीं किया है बता दे रितिक फिल्म में न्यू कमर को चाते हैं आला कि इस फिल्म में प्रियंका का नाम फाइनल हो चुका है दोस्तो क्रिश फ्रेंचाइजी के निर्देशक राकेश रोशन का मानना है कि फिलहाल भारत में लोग फीमेल सूपर हीरो की फिल्म नहीं देखेंगे और इसी कारण से वो क्रिश फोर को हिरोईन केंदरित फिल्म नहीं बना सकते क्योंकि फैंस को वो पसंद नहीं आएगी दोस्तो वहीं इस बार विलन भी दमदार होने वाला है जहां सूत्रों की माने तो फिल्म के विलन का जैसा किरदार लिखा गया है उसमें नवाज परफेक्ट बैठते हैं राकेश रोशन और फिल्म की बाकी टीम चाहती है कि विलन का किरदार कोई दमदार एक्टर ही निभाए और ऐसे में सभी की उम्मीदें नवाज उद्दीन सिद्धी की पर आकर ठीकी है दोस्तों वहीं अगर बात करें क्रिश 4 की रिलीज डेट की तो निर्देशक राकेश रोशन ने रितिक की बहु प्रतिक्षित फिल्म और सूपर हिट फ्रेंचाइजी क्रिश की चोथी फिल्म क्रिश 4 की रिलीज डेट गोशना कर दी है फिल्म साल 2020 के क्रिस्मस पर रिलीज होने वाली है दोस्तों वहीं बात आई डबल धमाका जिहां हाल ही में खबर आई थी कि राकेश रोशन या तो क्रिश 4 को दो पार्ट में बनाने की सोच रहे हैं या फिर वो एक साथ दो स्क्रिप्ट पर काम कर रहे हैं जिन में से एक होगी क्रिश 4 और दूसरी होगी क्रिश 5 माना जा रहा है कि दोनों फिल्मों की शूटिंग साथ ही साथ होगी तो उस्तों वहीं दो दो एक्ट्रिस का भी नाम सामने आ रहा है जिहां इस फिल्म में दो एक्ट्रिस का नाम एक साथ नज़र आ रहा था क्रिश फोर्ड में दो एक्ट्रिसेस स्क्रीन शेयर करती नज़र आएंगी माना जा रहा है कि प्रियंका के अलावा इस फिल्म में केट्रीना भी नज़र आ सकती है हाला कि अभी इसे लेकर कुछ डिसाइट नहीं हुआ है तो उस्तो वहीं सबसे बड़ी एक्शन फिल्म बनने वाली है जिहां फिल्म क्रिश सबसे ज़्यादा कमाने वाली एक्शन फिल्मों में शामिल है और क्रिश 4 और क्रिश 5 भी ऐसा ही करेगी माना ये भी जा रहा है कि बड़े बजट पर तयार की जा रही ये फिल्म अब तक की सबसे तगड़ी एक्शन फिल्म होने वाली है तो उस्तो वहीं अगर विलन की बात करें तो पिछली बार क्रिश के विलन थे विवे कोब रोएं लेकिन इस बार क्रिश की स्टार कास्ट अभी से धमाके कर रही है और माना जा रहा है कि क्रिश 4 के विलन के लिए नवाजट दीन सिद्धी को अप्रोच किया गया है और उन्होंने हाँ भी कर दी है दोस्तों गौर्टलब है कि नवाजुद्दीन सिद्धी की इससे पहले भी सलमान खान को किक और बजरंगे भायजान में खा चुके हैं दोस्तों क्रिश्ट 3 2013 की बॉलीवुड की सूपर हीरो क्रिश्णा की विज्ञान कल्पना फिल्म है फिल्म के निर्माता निर्देशक राकेश रोशन है फिल्म कोई मिल गया 2003 के नायक रोहित और क्रिश 2006 के सूपर नायक क्रिश्णा की कहानी को आगे बढ़ाती है इसकी दोनों पूर फिल्मों ने अच्छी सफलता प्राप की थी फिल्म को पहले 3D प्रारूप में जारी करना तै किया था हाला कि समय की कमी के कारण इसे 3D में रुपांतरित किये बिना राकेश रोशन ने बाद में पुस्टी की कि फिल्म को केवल टूडी में ही जारी किया जाएगा फिल्म विश्वर में 1 नवेंबर 2013 को जारी की गई क्रिश थी को समालोचकों से सकरात्मक समिक्षाए मिली हैं फिल्म में रुटिक रोशन ने च्रिपल रोल अदा किया था और फिल्म ने 240 करोड 50 लाग का कारोबार किया था पिछली फिल्म में आपने देखा सिध्धान तार्य को हरा कर क्रिश अपने पापा रोहित महरा को उसकी कैट से छुड़ा कर घर ले जाता है इस फिल्म की कहानी यहीं से शुरू होती है क्रिश यानी क्रिश महरा अब अपनी दुनिया में लोट आया है जहां वो अपनी खुबसूरत पतनी प्रिया महरा के साथ बहुत खुश है रोहित भी अब अपने बेटे बहु के साथ रहे कर अपने प्रियोग जारी रखे हुए है प्रिया एक न्यूस चैनल में एंकर है और क्रिशना किसी नोकरी पर टिक ही नहीं पाता क्रिश हर उस जगे मौजूद हो जाता है जहां किसी मुसीबत में फसे इंसान को उसकी जरूरत है भले ही इसके लिए उसे नोकरी से ही गायब क्यों ना होना पड़े और यही वज़े है कि हर नोकरी पर वो चन्द दिन ही टिक पाता है प्रिया को क्रिश की असलियत मालूम है यही वज़े है कि उसके हर कदम पर उसका साथ देती है दूसरी ओर काल दुनिया से इंसानों को खत्म करने की नापाक साजिश रच रहा है काल ने अपने डिने और जानवरों के डिने से ऐसे अमानव बनाए है जो उसकी तरह सोचते हैं और उसके इशारों पर चलते है इनी में काया यानि कंगना रनावत भी शामिल है जो काल से मिली शक्तियों के चलते पल भर में अपना रूप बदल सकती है काल दुनिया को तबहा करने के लिए एक ऐसा वाइरस तयार करता है जो इनसानों को मिटाने के मकसद से तयार करवाया गया है काल के बनाए एमानव इस वाइरस को मुंबई में फैलाते हैं जहां रोहित महरा और क्रिश इस वाइरस की तोड़ खोशने में काम्याब होते हैं काल के इशारे पर काम करने वाली काया और उसके बनाए एमानव रोहित महरा और क्रिश को मारने मुंबई पहुच जाते हैं दोस्तो खबरे थी कि इस फ्रेंचाइजी का अगला भाग क्रिश फोर जल्द ही बनने वाला है लेकिन अब खबर है कि पिता बेटे की जोड़ी में कुछ क्रिएटिव को लेकर मत भेद है इसलिए ये भाग बनने में देरी हो रही है दोस्तो सूत्र के मताबिक रितिक अपने पिता की सला नहीं ले रहे हैं रितिक के कुछ अलग विचार है कि कैसे स्क्रिप्ट होनी चाहिए और किस तरह की कास्ट इसमें काम करनी चाहिए रितिक एक अच्छे अभिनीता के रूप में सामने आये है और आज के सीनेमा को वो बहतर समझते हैं वे अपने निर्देशक पिता से चाहते हैं कि वो इस बार कुछ समझदारी वाली फिल्म बनाएं जोसे देखकर दर्शक समझ पाएं साथ ही कास्टिंग को लेकर भी उनके बीच काफी मतभेद चल रहा है दोस्तो क्रिश 4 को बाहुबली की तरश पर इसलिए बनाया जा रहा है क्योंकि जब से बाहुबली रिलीस हुई है हर फिल्म निर्माता बाहुबली को एक आइकन के रूप में देखते आ रहे हैं और इसलिए हर फिल्म मेकर चाहता है कि उसके फिल्म बाहुबली की तरह भव्य हो। इसलिए राकेश रोशन बाहुबली वाला फॉर्मुला अपना रहे हैं। वो क्रिश 4 और क्रिश 5 दोनों को एक साथ शूट करेंगे। लेकिन क्रिश 4 को वो पहले रिलीज करेंगे। बाहुबली जैसा भव्य सेट क्रिश 4 और क्रिश 5 के लिए बनाया जाएगा। जैसा कि हमारे इंडियन मैथलोजी में हमारे बजरंग बली यानि की हनुमान जी पहले सूपर हीरो हैं। हनुमान के केरेक्टर को ही केंदर में रखकर आज तक सूपर हीरो की कलतना की गई है। परंतु इस बार लोड गनेशा के सूपर नैचुरल पावर का एडपेशन क्रिश 4 और क्रिश 5 में किया जाएगा। ऐसा गुप्त सूत्रो का मानना है। परंतु अभी तक फिल्म मेकर्स ने इस फिल्म की स्टोरी को रिविल नहीं किया है। लेकिन माना जा रहा है कि ये फिल्म भारत की सबसे बड़ी सूपर हीरो वाली फिल्म बनने जा रही है। ये वही फिल्म है जिसने फिल्म इंडस्ट्री को हॉलिवूट लेवल पर लाकर खड़ा कर दिया रितिक रोशन एक ऐसे एक्टर है जो सिर्फ अभीने के लिए ही नहीं बलकि डांस के साथ साथ सूपर क्यूट स्टाइलिस्ट हीरो के रूप में जाने जाते हैं अगर मीडिया रिपोर्ट्स की बात माने तो कहा जा रहा है कि ये फिल्म बॉक्स ओफिस पर दो हसार करोड का बिजनिस कर लेगी और अब बॉलिवूट की गरिमा भी हॉलिवूट के सूपर नेचरल फिल्मों जैसी हो गई है इसलिए क्रिश 4 और क्रिश 5 को लेकर कोहराम मचा हुआ है क्रिश 4 क्रिश फिल्म की 4th installment है और क्रिश फिल्म का पहला पार था कोई मिल गया कोई मिल गया एक इंडियन साइंस फिक्शन फिल्म थी जिसे डारेक्ट किया था राकेश रोशन ने और उस फिल्म में राकेश रोशन का एक कैमियो रोल भी था कोई मिल गया बॉलिवुड की पहली साइंस फिक्शन फिल्म थी और इसके सीक्वल है क्रिश और क्रिश 3 गनेश चतूर्थी के सीजन के दौरान भगवान गनेश की मूर्ती को क्रिश के रूप में तयार देखकर फिल्म में का राकेश रोशन इंस्पायर्ड हुए और फिर से सूपर हिट क्रिश फिल्म की फ्रेंचाइजी को रिवाइव करने के लिए तयार हुए रितिक रोशन ने ट्वीट करके बड़ी एनाउस्मेंट की गनपती ब्लेसिंग फॉर क्रिश 4 और ट्वीट के साथ एक इमेज भी शेयर की जो कि लॉर्ड गनेशा की थी क्रिश के रूप में और ये इमेज शोचल मीडिया में ट्रेंड में था सवाल ये है कि क्या गनेशा का भी कुल कैमियो होगा क्रिश 4 में या नहीं डारेक्टर राकेश रोशन ने कहा है कि क्रिश 4 में व्य एफेक्स और एक्सिन सिक्वेंसिस का हैवी डोस देखने को मिलेगा सुत्रों से पता चला है कि अभी तक आई फिल्म्स जैसे कि बाहु बली, 2.0, टाइगर्स जिन्दा है इन सभी फिल्म्स के बज़र्ट को क्रिश 4 पार कर जाएगी सुत्रों की माने तो फिल्म्स के एक्सिन सिक्वेंसिस के लिए राकेश रोशन ने इंटेन नैशनल डिरेक्टर हायर किये हैं अभी हाली में आये सभी फिल्म्स जैसे कि बाहु बली, बाहु बली, दा कन्क्लूजन, 2.0, इन सभी फिल्मों में जबर्जस्ट विए फेक्स यूज़ किये गए हैं और राकेश रोशन का भी यही कहना है कि इस बार क्रिश 4 में विए फेक्स का लेवल अप करना है सूतरों की माने तो क्रिश 4 में रितिक रोशन हीरो के साथ साथ विलेन का भी रोल निभा सकते हैं सूतरों से पता चला है कि रितिक यिन और येंग मिन्स की पॉजिटी और नेगटीव दोनों रोल को एक्स्प्लोर करना चाते हैं ये कनफर्म न्यूज नहीं है ये एक स्पेक्टूलेटिड न्यूज है सूतरों की माने तो इस फिल्म में क्रिश के अलावा जूनियर क्रिश भी दिख सकते हैं फिल्म की एक्टरेस अभी फाइनल नहीं हुए अब देखना ये है कि क्रिश 4 में कौन सी हीरोहिन होगी ये एक बायोपिक फिल्म है सूपर 30 एक इंडियन एजुकेशनल प्रोगाम है जो की पटना बिहार इंडिया में है अंडर दा बैनर ओफ रामानुजा स्कूल ओफ मैथमेटिक्स और ये 2002 में इस्टैबलिश हुआ था आनंद कुमार हर साल 30 बच्चे सेलेक्ट करते हैं समाच के आर्थिक रूप से पिछिड वर्की फैमली में से और उनको ट्रेन करते हैं IIT के एक्जाम्स के लिए और हर साल वहां के 30 के 30 बच्चे सेलेक्ट होते हैं IIT में टाइंस मैच्जीन ने मैथमेटिशन आनंद कुमार सूपा 30 को सेलेक्ट किया है Best of Asia 2000 में न्यूजविक मैच्जीन ने मैथमेटिशन आनंद कुमार की सूपा 30 को दुनिया के चार्ज सबसे बल इंस्टिट्यूट में शामिल किया है आनंद कुमार मौलाना अब्दुलकलाम अजाद सिक्षा पुरसकार से सम्मानित किये गए हैं नौवंबर 2010 में क्रिश वोर की रिलीज डेट क्रिशमस के टाइम रखी गई है और डेट को लेके फिल्म काफी चर्चे में है माना जाता कि एक बार फिर से शारुख और रितिक के फिल्म में आमने सामने आ सकती है तैसे कि काबिल और रईस की डेट क्लैश हुई थी लेकिन एक इंटर्व्यू में राकेश रोशन ने कहा कि नहीं इस बार ऐसा नहीं होगा काबिल के टाइप मेरा मूर नहीं था शिफ्ट करने का और मैंने बहुत पहले ही फिल्म काबिल की डेट एनाउंस की थी बट शारुख ने सेम डेट रखी तो इसमें मैं कुछ नहीं कर सकता एक इंटर्व्यू में पूछा लिया कि अगर शारुख रिक्वेस्ट करते तो क्या आप रिलीज डेट शिफ्ट कर लेते राकेश रोशन ने कहा कि I don't budge my रिलीज डेट मतलब कि मैं अपना रिलीज डेट नहीं चेंज करता कहोना प्यार है 14 जैनुवरी को रिलीज हो रही थी और आमिर खान की मेला साथ जैनुवरी को रिलीज हो रही थी और शारुख खान की फ़र भी दिल है हिंदुस्तान 21 जैनुवरी को अनिल कपूर की फिल्म पूपार 4 फरवरी को आ रही थी इसी distributor ने सजेस्ट किया कि मैं मेरे फिल्म को मूव कर लूँ क्योंकि रितिक नियू एक्टर है उन distributor ने फिल्म को छोड़ दिया क्योंकि मैंने अपने release date की तारिक नहीं बदली रोशन ने कहा कि शारुक मेरे बड़े बेटे जैसे हैं जिने मैंने King Uncle, Khoyla और Karan Arjun जैसे फिल्मों में break दिया I don't think कि वो कुछ भी unethical काम करेंगे I don't know कि सारुक ने eventually ये date क्यों decide किया था हम आपको एक बाद फिर से याद दिला दे कि कोई मिल गया में lead role में थे प्रितिक रॉक्षन, प्रिटी जिंटा, साथ में Bollywood की महान अभी ने त्री रेखा प्रिटी जिंटा का role सबसे पहले एश्वरे राय बच्चन को offer हुआ था लेकिन उन्होंने मना कर दिया उसके बाद ये फिल्म प्रिटी जिंटा को दी गई फिल्म 8 अगस 2003 में release हुई थी फिल्म की shooting कसोल, नैनिता, भीमता और कैनेडा में हुआ था कोई मिल गया ने बहुत से अवर्ड रेसिव की हैं जैसे कि National Film Fair Award for Best Film, Other Social Issues, Net Film Festival in Denmark और भी बहुत से, 2003 के सारे रिकोर्स, कोई मिल गया फिल्म के डिरेक्टर और एक्टर्स को मिले हैं जैसे कि Best Director, Best Actor, Film Fair Award, IFA Award, Screen Award और भी बहुत से Chris फिल्म की थार्ड इस्टोर में, Chris 3 का का काल तो सबको याद होगा ही उस रोल को निभाया था विवेक ओबिरोई ने काल के कॉस्टुम का वेट था 28 किलो और Chris 3 में सबसे महगा कॉस्टुम काल का था काल का रोल सबसे पहले अजी देवण और शारु खान को ओफर किया गया था और जब उन्होंने मना कर दिया तो बाद में ये रोल विवेक ओबिरोई को दिया गया Chris 3 में कंगना रनाउट ने रबर लेटेक सूट पहना है पूरी फिल्म में और उस ड्रेस को तयार करने में 45 दिन लगे आफटर एक्सपेरिमेंट विट 25 सकेचिस कंगना ने फिल्म के लिए 4 किलो वेट लूज किया और डेली दो घंटे लगते थे कॉस्ट्यूम को परफेक्टली फिट होने में Chris 3 के बाद कंगना और रितिक मीडिया में चाय वे थे अपने रिलेशन्स की वज़े से माना जाता है कि Chris 3 के सेट पे रितिक रोशन को कंगना रनाउट से प्यार हो गया था और आगे भी पर्शू किया था और इस बात को पबलिकली करने के लिए रितिक ने मना किया था कंगना को रितिक और सुजैन के डिवार्श के बाद सुत्रों से पता चला कि रितिक ने कंगना को पैरिस में प्रपोज किया था तोहज़ चौदम में फिल्म बैंक बैंक के स्चूटिंग के वक्त खबर आई थी कि रितिक कंगना को इग्नोर कर रहे हैं और खबर ये भी आयते कि फिल्म की लीडिंग लेडी कैटरीना के साथ नजदीक्या बढ़ाई जा रही है कई रिपोर्टर्स के मुताबिक कंगना ने जब लाइफ में आगे बढ़ना शुरू किया तो रितिक उन्हें परिशान करते थे क्रिशफोर को डिएरेट कर रहे हैं राकेश रोषन तो दोस्तों आज के लिए बस इत्ना ही आने वाले इंटरस्टिंग फिल्मों के इंटरस्टिंग फै्ट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करे प्रेस्ट बेल इकन पर मोर अप्डेट्स और नॉटिफिकेशन क्यों एक्साइटेड है क्रिशफोर को लेकर रितिक रोशन और कौन है दुनिया का असली बैटमैन हलो दोस्तो बॉली ग्राद स्टूडियो से मैं हूसानिया सैफी आपके सामने एक नई विजियो के साथ दोस्तो रितिक रोशन को तो सभी जानते हैं क्रिश के लिए और अब तो उनकी अगली फिल्म इस सीरीज की आने वाली है क्रिश फोर तो इस फिल्म को लेकर रितिक रोशन बहुत ही ज्यादा एक्साइटेड है उनका कहना है क्रिश फोर और फाइब की शूटिंग क्योंकि एक साथ हो रही है और इस फिल्म की कहानी कुछ ऐसी होने वाली है कि पूरी दुनिया देखेगी कि इंडिया का जो सूपर हीरो है क्रिश वो क्या-क्या करने के काबिल है सूपर हीरोज के बारे में सभी जानते हो DC और मालवल्स ने दुनिया को बहुत सारे सूपर हीरोज निये है लेकिन इंडिया से अभी तक जादा सूपर हीरोज निकल कर नहीं आए है जो आए है वो जादा चले नहीं है तो सबसे जादा जो इंडियन सूपर हीरो जो चला है वो क्रिश ही है और बच्चा-बच्चा क्रिश का दिवाना है क्रिश को बहुत सारी तारीफे मिली हैं और इस फिल्म सीरीज की अभी तक तीन पार्ट आ चुके हैं जो फर्स था कोई मिल गया उसके बाद ये आए हैं तो अब इस सीरीज का जो फोर्ट और फिफ्ट पार्ट आएंगे उनका कहना है दितिक रोशन का कि इन पार्ट में कुछ ऐसा होने वाला है जो आज तक लोग एक्सपेक्ट ही रह करते हैं क्रिश सीरीज से वो बहुत ज़ादा एक्साइटिन है इस फिल्म को लेकर और फिल्म के कोई स्टोरी ना रिवील करते हुए वो एक सस्पेंस बनाते हुए कहते हैं कि जब लोग इस फिल्म को देखेंगे तो मुझे यकीन है कि लोगों को ये फिल्म बहुत पसंद आएगी और इंटरनाशनल लेवल पर इस फिल्म को बहुत अच्छा रिकगनीशन मिलने वाला है जो पहले की फिल्मों को मिला है उससे कहीं ज़ादा इस फिल्म को लोग पसंद करेंगे तो देखते हैं आखिर क्या होने वाला है इस फिल्म में ऐसाज इसको लेकर रितिक रोशन इतने ज्यादा एक्साइटेड है तो चलो दोस्तों आज मैं आपको रियल लाइफ सूपर हीरो से मिलवाती हूँ सूपर हीरो के बारे में सभी जानते हैं कि एक सूपर हीरो कौन होता है क्या करता है किस तरह की जिन्दगी जीता है और बच्चा बच्चा वाकिफ है जब भी आप सूपर हीरो का नाम लोग रहा आदें सूपर हीरो से कि रियल लाइफ भी सूपर हीरो की तरह ही जी रहे हैं जैसे कि DC का बाटमेन सब वाकिफ हैं DC के Batman से कि किस तरह की उसकी लाइफ है और वो Gotham City के लिए एक मसीहा है क्योंकि वो अपने शहर से जो Crime की गंदगी है उसको साफ करने के लिए निकल चुका है और जो भी लोग Crime करते हैं उसके शहर में वो उनको सबक सिखा देता है ठीक ऐसा ही एक एंसान है Russia की Moscow City से Russia की जो Capital है Moscow से जो कि निकल चुका है बिल्कुल ही Batman की जो रहा है उसकी दिखाई हुई रहा पर अपने शहर को साफ करने के लिए मैं बात कर रही हूं Reaper की इंसान अपने आपको Reaper नाम से क्लेम करता है कि मेरा नाम Reaper है और सब उसको Reaper नाम से जानते हैं और वो Batman का मास्क ल जाता है और अपने उसके जो शहर में जो drugs का काम कर रहे हैं रेप केसिस जो होते हैं या और रॉबरी वगएरा जिस तरह कभी crime होता है उन सब को इसे डील करता है लेकिन मेजर ली वो drugs के जो sports होते हैं जो एक धंदा बनाते जिना जो यहां पर drug dealers मिलेंगे उन सब चीजों स केप पहन कर और मास्क लगा कर एक बिल्डिंग से भार आ रहा है तो उस तो फॉरन के फॉरन अपना कैमरा निकाला और विडियो बना ली वीडियो जादे लमीन यह आपाई था चोटा सो उसमें यह कि बिल्डिंग से वह एक इंसान केप और उसमें निकल रहा है और जमीन पर एक बॉम फेकता है विको सूपर हीरो स्टायल में जिस तरह से हम मुवी और वेब से टीवी सीरियल और देखते है निसमें मास्क उसमें आ रहा है अपना काम किया जमीन पर बॉम फेका और गाया फिक वैसे ही यह रियल लाइफ सो बैटमेन है मॉसको का वह भी ऐसे ही कर और वो बील्डिंग से निकलकर बाहर गया तो उसने विल्डिंग से काफी सारे चीख नेगी और तो के बच्चों की चीखने की भी आवाज सुनी थी लेकिन बाद में मालूम चला कि यह बिल्डिंग दरसर ड्रग्स का अड़ा बना हुआ था तो उसने वहीं पर अटैक किय है क्यों करता है इसके पिछे का मोटिव क्या है तो इस सब बातों को क्लियर करने के लिए रीपर ने अपने खुद के एक ट्वीटर अकाउंट से ट्वीट करकर लोगों को अपने बारे में जानकारी दी तो उसने अपने ट्वीटर अकाउंट से लिखा कि हमारे देश में ह बहुत जादा क्राइब बढ़ चुका है, लोग निकल चुके हैं, कुछ भी कुछ भी कर रहे हैं, और हर तरफ गंदगी फैल गई है, मैं यह नहीं कह रहा कि जो हमारा पुलीस डिपार्टमेंट है और जो लो है वो अपना काम सही से नहीं कर रहा है, सब अपना काम सही से कर लेकिन मैं as a citizen of Moscow, अपने तरफ से step लेरा चाहता हूँ, और इसलिए मैं यह काम करने के लिए निकल गया हूँ, लेकिन उसके खासियत यह थी, मतलब उस त्विटर अकाउंट में यह चीज़ मेंशन की थी, इसके खासियत यह थी किसी भी क्रिमिनल को मारता नहीं था, नहीं लेकिन के हाथ पैर तोड़ता था, बस उनको उठाचा था, बांध कर उनको पुलीस स्टेशन के बहार चोड़ियाता था, ताकि आगे का काम सारा पुलीस कर दे, तो मतलब वो कोई लॉबी ब्रेक नहीं कर रहा हूँ, पुलीस की हेल्प ही कर रहा था, तो इस चीज़ को द वो चला देते, सूपर हीरो, पूरे टीम होती है, जो उनको पकड़ने में लग जाती है, ऐसा इसके साथ नहीं हुआ था, इसके साथ पुलीस को उपरेट करती थी, तो उसने बाद में अपना ट्वीट किया था, उसमें उसने बोला, कि अगर आपको ऐसे स्पॉट्स के बा उसके बारे में बताया था, तो इस तरह से उसको काफी हेल्प में मिली थी, पब्लिक ली वो एक सूपर हीरो की तरह उभर कर आया, और उससे रीपर के नाम से जानने लग गए, लेकिन मतलब काफी वक्त हो तो उसने ऐसा किया, लेकिन कुछ टाइब बाद उसको रिलाइस ह कि वो अकेले इस अब नहीं हैंगल कर सकता, क्योंकि ड्रग्स की दुनिया का अलग ही लेवल होता है, लोग जब खड़े होजाए ना क्योंकि इतने बड़े-बड़े लोग इसमें जुड़ेवे होते हैं, तो अगर आपके अगेंस्ट कोई खड़ा हो जाने तो आपकी जि जहर को साफ करने के लिए कुछ कीजिए और साथ यूसने यह भी कह था कि अगर आप मेरी टीम जॉइन करना चाहते हैं तो आप पूरा उसने अभी बताय था किस तरह से कॉंटाक्ट किया जा सकते हैं तो यह थी कहानी मौस्कों के वैटमैन की जो के अब इतना ज्यादा एक का काम कर रहे हैं और ऐसी बहुत से कहानिया मैं आपके सामने लाने वाली हूँ आपको यह कहानी कैसे लगी बता सेते हैं अपनी चे कॉमेंट सेक्शन में और अगर आपको पता है किसी ऐसे सूपर हीरो के बारे में तो आप भी बता सकते हैं देखते रहें कि नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ गरिमा सिंग और आप सभी का स्वागत है बॉलिवूड अपडेट्स में दोस्तों, शारुखान की फिल्म जीरो और मल्यालम सूपरस्टार यश की फिल्म केजीफ ने सिनेमा घरों में दस दिन पूरे कर लिये हैं जहां दस दिनों पहले दोनों फिल्म में पूरी जोर शोर के साथ रिलीज हुई थी तो वहीं अब एक फिल्म फ्लॉप हो चुकी है तो वहीं दूसरी फिल्म सूपर हिट जबकि शारुखान की जीरो 21 करोड की ओपनिंग के बाद भी अब तक 96 करोड तक ही पहुँच पाई है दोस्तो जीरो 480 स्क्रीन पर रिलीज हुई थी लेकिन दर्शकों ने फिल्म को बुरी तरह से नकार दिया है और आपको बताना चाहेंगे कि दूसरे विकेंड यानि की रविवार को जहां जीरो ने 1 करोड 55 लाग का कलेक्शन किया तो दोस्तो वही केजी एफ ने 2 करोड 10 लाग का कलेक्शन कर लिया है और दोस्तो इन सभी आकडों से साफ है कि अब साउथ की फिल्म भी जीरो से आगे निकल चकी है वही रोहिशेटी के सिंभा बॉक्स ओफिस पर इतना ताबड तोर प्रदशन दे रही है कि आने वाले 2-3 दिनों में जीरो के पास स्क्रीन ही नहीं बचेंगी दोस्तो आनन दिल रोहिए के निर्देशन में बनी फिल्म जीरो बॉक्स ओफिस पर पूरी तरह से धरश आई रही है दोस्तो वही राकेश रोशन और रितिक रोशन अपनी सबसे बड़ी फ्रेंचाइजी फिल्म क्रिश के अगले पार्ट की तयारी में जुटे हुए है क्रिश फोर की कहानियों पर लगातार काम चल रहा है और अब खबर है कि फिल्म की हिरोईन के लिए क्रिति सैनन अपना नाम फाइनल करवाने की पूरी तरह से कोशिश कर रही है दोस्तो पिछले कुछ दिनों में दूसरी बार क्रिति राकेश रोशन के आफिस में दिखाई दी और हिरोईन जो भी होगी उस पर अपना आखरी फैसला रितिक रोशन ही देंगे दोस्तों हाला की खबर ये भी है कि करिश फोर की लीड हिरोईन बनने के लिए कई एक्ट्रेसेज मेहनत कर रही है जहां राकेश रोशन जी हर उस हिरोईन से मिल रहे हैं जो फिल्म में रितिक के अपॉजिट काम करना चाहती है फिल्म की हिरोईन का फैसला फिलहाल तो नहीं हो रहा है अभी फिल्म की स्क्रिप्ट पर तेजी से काम चल रहा है और अगर बात करी क्रिति सैनन की तो बॉलिवुड में उनका सफर काफी दिल्चस्प रहा है हीरो पंती में टाइगर शोफ के अपॉजिट डेब्यू करने के बाद क्रिति सैनन अक्षे कुमार की सिंगिस ब्लिंग करने वाली थी लेकिन उन्हें रोहिश शेटी की दिलवाले ओफर हुई और क्रिति ने अक्षे की फिल्म छोड़ दी दोस्तो इसके बाद क्रिति सैनन को सलमान खान की सुल्तान ओफर हुई लेकिन यश्याज फिल्म्स उन्हें यश्याज टैलनेंड के कॉंट्रेक्ट के तहट बांधना चाहता था जहां हर नया स्टार यश्याज के साथ 3 फिल्मे करता है और क्रेटे सैनन ने साफ मना करते हुए ये स्पस्ट भी किया कि वो नया टैललेंड नहीं है और फिल्हाल वो कार्ति कार्डियन के साथ दिनेश विजान की लुका छुपी कर रही है तो दोस्तो आज की वीडियो में बस इतना ही बॉलिवूड से जुड़ी कोई भी जानकारी के लिए आप मुझे कॉमेंट सेक्षिन में सवाल कर सकते हैं लाइक और शेयर करना बिलकुल न भूले और देखते रहे हमारा चैनल बॉलिग्राद स्टोडियोज कर दोस्तोड़ियो सुपर स्टार रितिक रोसन की मोस्ट अमेटिड फिल्म क्रिस पोर और क्रिस फाइब को क्यों बनाया जा रहा है बाहवली की तर्ट पर और इन दोनों फिल्मों की कहानी किस देवता की जीवन पर अधारिक है मैं आपका स्वागत करता हूँ बॉली गराज की जलियारे में आज मैं बात करने जा रहा हूँ क्रिस फोर और क्रिस फाइब के बारे में राकेश रोसन बहुत ही समझात और बुद्ध जीदी अब नेता और डारेक्टर और इनका हसात हमेशा इनके भाई राजेश रोसन देखे उनका म्यूजिक जो है न कमाल का होता है आखिर बात करते हैं कि रितिक रोसन को राकेश रोसन ने किस प्रकार से लॉंच किया जो रातो रात एक सुपाइश्टार बन गई रितिक रोसन की पहले फिल्म की कहो ना प्यार है यह फिल्म जब रिलीज हुई थी तो बॉक्स आफिस के सारे रिकार तोड़ दिया और इस फिल्म ने सबसे ज़्यादा आवार्ड जीते थे उसके बाद रितिक का केरियर धीरे धीरे गिरने लगए जिसके कारण राकेश रोसन बहुत इनकी थे अब वो सोचने लगे कि अपने बेटे का केरियर कैसे बनाया जाए क्योंकि इनकी बेटे को घेर रहे थे इंडस्ट्री के तीन खान यानि की आमिर खान और शारुक खान और सलमान खान सब राकेश रोसन की दिमाज में एक बहुत अच्छा आइडिया है क्यों ना मैं अपने बेटे को सुपर नेच्छलर पावर से यो एक ऐसा हीरो सब के सामने प्रसूट करूँ जो लोगों को अच्छा लगे वैसे हमारे यहां सुपर नेच्छलर पावर यानि कि सुपर हिरो की कहानिया बहुत पहले सही बिद्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द् वो जिसे हमारे देश के जिसे भी देवी देटा हैं, सभी में सूपर हीरो वाली सक्टियां पाई जाती है और उसके बाद सूपर हीरो वाली इमेज अगर किसी में दिखती है, तो वो है क्रिष्ट में कनहया अगर क्रिष्ट लीला को जहां से देखें उनके बच्पन की जितनी भी लीलाएं है वो सब किसी सुपाहीरों से कब नहीं है और उसके बाद अगर किसी देवताँ में ये सारी सक्टियां पाई जाती है तो हमारे भोले संकर के सुपत्र गरेष जी है जिन्होंने बच्पन में ऐसी ऐसी लीलाएं रची हैं कि जिन्हें देख करके आप सिर्फ हस्पे रहें अब राकेश लोसन का मन गरेष को देख करके इनके लड़ों को नहीं उनकी लीला को देख करके उनको लगा क्यों ना गरेज की लिलाओं को ले करके एक फिल्म बनाई जाए तो ही उनके मन में ये ख्याल आया तो ही अगर हम गडेज की कहानियों को क्रिस फोर और क्रिस फाइप में डाल देते हैं तो हमारा भारतिय mis अपने आप इस भारती ये सिनेमा से कनेक्ट हो जाएगा क्योंकि हमारे रीत रिवाज और हमारी परंपराओं में आज भी हमारे भगवान मौजूद है हमारे रग रग में बसे हुए है इसलिए राके सोसन ने गड़ेश को आधार बना कर क्रिस फ़ोरॉर्स फाइप की कहानी लिखना सुरू कर दिया है अब उनका मानना है कि कि जिस परकार से गड़ेश ने राक्षशों और बुराइऑं के खिलाफ एक मुहीब चेनी की उसी परकार से उनका बेटा रज़ुक रोशर क्रिस में क्रिस बनकर किस पोर और किस थाइब में आएगा उन बुराईयों का नास करेगा और सबसे ज़्यादा बड़ी बात तो यह है इस फिल्म की जादू जादू फिर से आवा आपस आने वाला उस जादू के जरिये ही रितिक रोसन को यह आभास होगा कि उनके अंदर गनेश जी वाली सक्तियां मौजूद है यानि कि जिस प्रकार से हनमान जी को पता ही नहीं था कि उनके पास बहुत सारी सक्तियां है उसी प्रकार से क्रिस फोर में रितिक रोसन को पता ही नहीं होगा कि उनके पास इतनी सारी सक्तियां वैसे अगर बात किया जाये, यह जो रितिक रोसन की यह जो फिल्मे है कोई भी लगया क्रिस और क्रिस्टू, यह सारी फिल्मे हीट क्यों नहीं है, इसके हीट होने के पीछे बहुत बड़ी वज़ा है, इसकी स्टार कास्ट और इसकी कहानी और इसका म्यूजिक, जैसे कि अपने आप में फिल्म को हिट बना देता है, जैसे कि रेखा, रेखा कौन ही जानता है, रेखा की अदाओं से कौन प्रफावित नहीं है, जब रेखा ने अमिताब बच्चन को बांध लिया था, तो हम किसी हैं, हमारे दरसा क्या है, फिर उनकी एक फिल्म में थे भाई, न ला जवाब है, क्यों लोग कहते हैं कि नसर अदिन साहप अपने रुए से अभने करते हैं, ला जवाब, वाह, और सबसे बड़ी बात है कि हमारी सुंद्री ने साथ दिया था, प्रियंका चौपडा, आज कल जो विदेशों में एक विदेशी के साथ रन्वेलिया खेलती ह वैसे देखा जाए तो राकेश रोसन की जो भी फिल्में बनी है, वो सारी बॉक्स आफिस पर सुपहिकर है, चाहे वो करन अरजुन हो, या फिर जूली रही हो, या फिर क्रिस हो, या फिर कोई मिल गया हो, क्योंकि राकेश रोसन के अंदर एक समझदारी है, वो दिमाग के साथ साथ दिल का भी प्रयोग करते हैं, क्योंकि हमारा देश जो है न, वो बहुत इमोशनल है, चो राकेश रोसन को ये बहुत अच्छी तरह से पता है, कि अगर फिल्म की कहानी में इमोशन्स को डाला जाए, और रिस्टों को एहलियत दिया जाए, तो फिल्म जरूर बॉ इस प्रकार एक बेटा अपने बाप के लिए सब कुछ कर सकता है, और मा, और बेटे के प्रेम को दिखाया गया है, कि एक मा अपने बेटे के लिए क्या क्या नहीं कर सकती है, कितना कश्र जिल्की है, और हमेशा एक मा को उसका बेटा छोटा ही लगता है, कितना ही बड़ा क कि वो ना हो जाए यही कारफ भुक्ति अगर आप फिल्म को देखेंगे तो आप पाएंगे कि भारती ये संस्क्रिटी में जो रिष्टों के लेकर इंपॉर्टेंस दी गई है वो सारी चीजें आपको राकेश रोसन की इन फिल्मों में आपको देखने को मिनेगे आईए हम बात करते हैं कि क्रिस फोर और क्रिस फाइब में ऐसा क्या करने जा रहे हैं राकेश रोसन सबसे पहली बात इन दोनों फिल्मों को हॉलिवूड लेवल का बनाया जा रहा है और दूसरी बात जिस प्रकार से बाह वली की दोनों स्रीज को एक साथ सूट किया गया था उसी प्रकार से क्रिस फोर और क्रिस फाइब को सूट किया जाएगा अब देखना ये दिल्चस्प होगा कि इन दोनों फिल्मों में क्या किर्टी सिनन को लिया जाएगा या फिर किसी तीस्वी हिरोईन को कास लिया जाएगा और सबसे बड़ा प्रस्म जो सब की जेहन में खलबली पैदा कर रहा है वो है भाई हमारे भाई नवाजुदीन सिद्धी फिल्मी गलियारों में ये परिचर्चा है इस बार इन दोनों फिल्मों के मुख बिलन होंगे नवाजुदीन सिद्धी नवाज जब भी परदे पर आते हैं तो ला जवाब अभने करते हैं नमाज की आप कोई उठ्रम उठा करके देखी जी कहीं से वो अभिने में किसी से कम है जबकी नमाजुदीन सिद्धिकी में अपने कैरियर में बहुत संघर्ट किया है गाट तक की नोकरी की हम पहले वो छोटे-छोटे रोल करते थी उन्होंने खुद अपने इंट्रवी में इस चीज़ को सुविकारा है कि देखे बॉले बुड में ऐसे नहीं आये आप आ सकते हैं अगर आपको अपना अस्तान बनाना है तो आपको संघर्ट करना ही पड़ेगा उन्होंने हमेशा कर्म को इंपोर्टेंस दिया है और साथ ही एक बहुत बहुत कराना जवाब दिया ह कि देखे अगर आप में टैलेंट है तो आपको किसी स्टार का बेटा या किसी स्टार का भाई होनी कोई जोड़ते हैं और उन्होंने इसको प्रूब किया है कि टैलेंट किसी की रोकने से रोक नहीं सकता और कभी न कभी उस बीज की तरह पिर्थभी को फारते हुए उपर निकलेगा और से फाल होंगी वो खराबरा होगा और दूसरों को जीवन देगा वही ना जो दिन सिद्ध की ने किया अपने अबने स्टाइली से अगर आप उनकी माजी फिल्म देखें या कोई भी फिल्म देखें उन्होंने एक इंटेंस अबने किया उनका संबाद बोलने का तरीका अगर आप किक देखेंगे तुरू ने सलमान खान को भी पीछे चोड़ दिया वैसे नवाज को नवाज लेकिन सबसे बड़ी बात है कि इस बार रितिक रोसन क्रिस्पोर और क्रिस्पाइप में ऐसा नया क्या करेंगे इस बार रितिक रोसन क्रिस्पोर और क्रिस्पाइप में बेसक के जर्वे बहुत सांदार स्टन्ट स्पीन देने वाले हैं और इन दोनों फिल्मों का जो क्लामेक्स है न वो ला जबाब होगा मैं तो यह कहता हूँ कि जब क्रिस्पोर रिलीज होगी न तो लोग पागल हो जाएंगे भाई कल ही क्रिस्पाइप रिलीज कर दो क्योंकि राके सोसन एकदम बैठ गए हैं उस कहानी को लेकर के जो कहानी लोगों के दिलोक में बहुत सदियों से बसी हुई वो फिर से इतिहास के पन्नों को पलटना चाहते हैं फिर से दिखाना चाहते हैं कि इतिहास की बाते आज भी जिन्दा है अगर आप ध्यान से अपने इतिहास को अपने संस्किती को पढ़ेंगे तो आपके पास कहानियों की कमीनी होगी आपको बाहत जाकने की जरूत नहीं आपको विदेशी फिल्मों का रिमेक बनाने की जरोत नहीं है हमारे पास आर्रेडी बहुत सारी कहानिया हैं जिन पर बहुत अच्छी फिल्में बनाई जा सकती है और इसका सीधा जबाब है रितिक रोसन की फिल्म कोई मिल गया वैसे यह सब कमाल राकेश रोसन का ही है क्योंकि ज़्यादा तर राकेश रोसन की द्वारा निर्देशी फिल्में ही रितिक रोसन की हीट हुई है बाकी सब फिल्मों में उतना कमाल नहीं कर पाएं पदा नहीं जबकि रितिक रोसन बहुत टैलेंटेड अभनेता थे वैसे मुझे रितिक रोसन की सब से चीज़ लगती है गुजारे उन्होंने जो अब ने किया है कमाल का मैं तो यह कहता हूं जो गुजारे इस फिल्म है इसको जिसका निर्देशन संजे लीला भंसाली ने किया था कि एक प्रकार की कर्फ फिल्म है कि हर सिनेमा करने वाले चात्र को या हर फिल्म देखने वाले दर्सक को उस फिल्म को गौर से देखना तेजी कि ने क्या अब ने किया हुआ वह इसी फिल्म हमारे देश में बनती ही नहीं और इस लेड़ी बनती है कि हमारे यहां वैसे दर्सक नहीं वैसे छोड़िए कोई नहीं अगर आप पास समय मिले तो एक बार मेरी गुजारिस है या आप गुजारिस फिल्म जरूर देखेगा वैसे मेरा मानना है कि Chris 4 और Chris 5 जब भी बॉक्स ओफिस पर आएगी वो धमाल ही मचाएगी जैसे बाहवली और बाहवली 2 ने मचाया था मेरा तो यह भी मानना है कि Chris 4 और Chris 5 बाहवली 2 का रिकार तोड़ देगी और दंगल को भी तीछे कर देगी क्योंकि इन दोनों फिल्मों के लिए अभी से ही राके सोसन पूरी तरह से तैयारी कर देगी इसलिए इसकी शूटिंग में देरी हो रही है लेकिन कुछ कुछ चीजों के लेकर के धीरे धीरी इनकी घोस्वाएं शुरू हो गई आप चलिए देखते हैं इस फिल्म की सूटिंग कब शुरू होती है वैसे आपका क्यान मान है जब इस दोनों फिल्में रिलीज होंगी तो बॉक्स आफिस पर कितने करोन तक का बिजनिस करती है मेरा तो मानना है कि दोनों फिल्में आराम से अगर मिला दिया जाए तो दो हजार करोन का बिजनिस तो आसानी से कर लेंगी उसकी पिस्षी रिजन है इसमें जो जो भी स्टार को साइन किया जा रहा है हर स्टार सौ करोनी है तो वैसे ही ये फिल्म सूपरिट हो जाएगी वैसे इसका क्रेट जो है अब बच्चों से लेकर के बुरों तक है हर बच्चा इसकी फिल्में देखना चाहता है क्योंकि जो बच्चे हैं उनको कार्टूर में सुपर हीरो अच्छे लगते हैं और कॉमिस पढ़ने वालों के लिए ऐसे सुपर हीरो मवजूद है अब ये देखना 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 होगा कि राके सोसंग की क्रिस फोर और क्रिस फाइब बॉक्स आफिस पर क्या बाहु बली और जंगल का रिकार्ट तोड़ देगी या नगी आज के लिए बस इतना है आप हमें कमेंट करके बताइए कि आप इन दोनों फिर्मों का कितना बेस्बने से इंतजार कर रहें क्या अजे देवगन से टककर लेने को तयार है रृतिक रोशन और कैसे डर गया मार्वल्स क्रिश फोर से नमस्कार दोस्तों मैं हूँ गरिमा सेंग और आप सभी का स्वागत करती हूँ हमारे चैनल बॉलिग्राद स्टूडियोज की एक और नई वीडियो में दोस्तों कोई मिल गया क्रिश, क्रिश 3 और अब क्रिश 4 क्रिश हमारे इंडिया का बॉलिवुड का एक ऐसा सूपर हीरो है जिसे राकेश रोशन ने इजाद किया और जिसकी तुलना हॉलिवुड के सूपर हीरो यानी की सूपर मैन और स्पाइडर मैन से की जाती है दोस्तो क्रिश के बाद शायद ही किसी ने सोचा होगा कि क्रिश 3 भी बन सकती है और जब क्रिश 3 रिलीज हुई तो फैंस की खुशी और एकसाइटमेंट का कोई ठिकाना ही नहीं रहा क्रिश 3 से जैसे फैंस सर्प्राइस हो गए तो फैंस की आशा या कहें कि ख्वाईश थी कि क्रिश 3 के बाद इसका भी सीक्वल बनाया जाए तो आपको बता दे कि फैंस की ख्वाइश को पूरा करने के लिए राकेश रोशन अपने बेटे रितिक रोशन के साथ क्रिश फोर लेकर आ रहे हैं 2020 में दोस्तो राकेश रोशन ने रितिक रोशन के 44 बर्दे पर ट्वीच करते हुए कहा कि 2020 में क्रिसमस पर क्रिश 4 को रिलीज किया जाएगा राकेश रोशन फिलहाल फिल्म की स्क्रिप्ट पर काम कर रहे हैं और जल्द ही इसकी शूटिंग भी शुरू की जाएगी और खबर है कि फिल्म में रितिक रोशन, हीरो और विलन दोनों की ही भूमी का निभातें नजर आएंगे वैसे दोस्तों दिसम्बर के महीने में हॉलिवुड की दो फिल्में रिलीज होंगी 27 दिसम्बर को अवतार 2 और 25 दिसम्बर को शेर लोग हॉल्म 3 और ये भी अनुमान लगाया जा रहा है कि दिसम्बर में ही मार्वल्स की ब्लैक वीडो भी रिलीज की जा सकती है लेकिन जहां अवतार 2 क्रिश 4 से पहले रिलीज की जा रही है तो हो सकता है कि 25 दिसम्बर के बाद ही ब्लैक वीडो को रिलीज किया जाए ताकि उसके इंडिया के बॉक्स ओफिस कलेक्शन पर कुछ खास असर ना पड़े वैसे बात करें बॉल्लीवुड की तो 25 दिसम्बर 2020 को ही अज्यर देवगन स्टारर फिल्म जिसका टाइटल अभी डिसाइड नहीं हुआ है और उसे डिरेक्ट करेंगे सोनो के टीटू की स्वीटी के डिरेक्टर यानी की लवरंजन तो आप दोस्तो 2020 में क्रिस्मस पर किसे देखना पसंद करेंगे हमें कॉमें सेक्शन में जरूर बताएं क्या हॉलिवुट के साथ कॉलाबरेशन में बनेगी क्रिश फोर्ड क्या क्रिश फोर्ड में विलिम का खात्मा करने के लिए क्रिश को लेना पड़ेगा वंडर वूमिन का सहरा नमस्कार दोस्तो मैं गरिमा सिंग और आप सभी का स्वागत करती हूँ हमारे चैनल बॉलिवराद स्टोडियोस की एक और नई वीडियो में कोई मिल गया क्रिश, क्रिश 3 और अब क्रिश 4 जिहां दोस्तों आपने सही सुना रितिक रॉशन के पिता और क्रिश फ्रेंचाइजी के डिरेक्टर एलान कर चुके हैं कि 2020 में क्रिसमस पर क्रिश 4 ज़रूर रिलीज होगी खबरे हैं कि फिल्म में रितिक रॉशन, सूपर हीरो और विलन दोनों का ही रोल निभाते नजर आएंगे सूत्रों के अनुसार फिल्म में नवाजुदीन सिद्धिकी को भी कास्ट किया गया है जहां फिल्म में नवाजुदीन सिद्धिकी होंगे तो ये माना जा सकता है कि वो भी फिल्म में विलन के तौर पर ही नजर आ सकते हैं वैसे दोस्तों नवाजदीन सिद्धी की बात करें तो वो जब भी कोई किरदार निभाते हैं तो उसे जीवित कर देते हैं और किक और जीनियस जैसी अन्या फिल्मों में वो विलिन की रोल में अपना कमाल तो पहली ही दिखा चुके हैं बस अब ये देखना दिल्चस्थ होगा कि कौन सा रोल निभाते नजर आएंगे नवाद दिन सिद्धिकी वैसे आज के दौर में बॉलिवुड की तुलना हॉलिवुड से की जा रही है जिस तरह से बॉलिवुड की फिल्मों में टेक्नलोजी और वी एफेक्स का इस्तेमाल किया जा रहा है उससे तो ये साबित होता है कि बॉलिवूड इंडस्ट्री और भारत तेजी से तरक्की की और बढ़ रहा है वहीं अगर बात करे क्रिश 4 की तो जहां प्रियंका चोपड़ा शायद ही क्रिश 4 में नजर आए तो कितना मज़ेदार हो अगर हॉलिवूड सूपर हिरोई वन्टर वूमेन को फिल्म में क्रिश के साथ रखा जाए भले ही फिल्म का बजट बढ़ जाएगा लेकिन इस हिसाब से एक इंटरनेशनल स्थर पर भी क्रिश को और बॉलिवूड को एक नई पहचाम मिलेगी दोस्तो ऐसा मोना बिल्कुल मुमकिन है क्योंकि जहां हॉलिवूड फिल्मों में बॉलिवूड एक्टर्स काम कर रहे हैं तो आपको बता दे कि स्टुडेंट ओफ द इयर टू में विल स्मित नजर आ सकते हैं तो क्रिश फोर में वन्टर वूमेन क्यो नहीं दोस्तो आपके क्या खैलात है इस बारे में कि क्या क्रिश फोर में वन्टर वूमेन को क्रिश के साथ एक्शन प्लस रॉमांस करते नजर आना चाहिए या नहीं अपना जवाब मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर दे और दोस्तो अगर ऐसा सही में हो जाता है तो फिर तो य फिल्म नेशनल क्या इंटरनेशनल स्तर पर भी सारे रिकॉर्ड्स तो उटी नजर आ सकती हैं तो आज की वीडियो में बस इतना ही हमारी वीडियो को लाइक और शेयर करना बिलकुल ना भूलें और देखते रहे हमारा चैनल बॉलेगराद स्टूडियो क्रिश फोर को हॉलिवर्ड मुवी की तरह बनाने का प्लैन क्यों है सूपर हीरो वाली फिल्म में सिर्फ रितिक रोशन पर ही क्यों अच्छी लगती है और फिल्म को शुरू होने में देरी क्यों हो गई नमस्कार दोस्तो मैं गरिमा सिंग और आप सभी का स्वागत करती हूँ हमारे चैनल बॉलेगराद स्टूडियो की एक और नई वीडियो में दोस्तो सीक्वलो की बहार में सीक्वलो के सूपरस्कार यानि की रतिक रोशन अपनी क्रिश फ्रेंचाइजी की अपकमिंग फिल्म यानि की क्रिश फोर लेकर आ रहे हैं जिसके कारण बॉलिवुड में क्रिश फोर की चर्चा जोरो पर होने लगी है कुछ समय पहले राकेश रोशन ने घोशना भी की थी कि वो बाहुपली की तरज पर क्रिश 4 और क्रिश 5 की शूटिंग करने वाले हैं वैसे दोस्तों हाल ही में रुतिक रोशन की सालगिरा भीती है और लोगों को उम्मीदी हैं कि राकेश रोशन की तरफ से कुछ नया देखने को मिलेगा वैसे खबरे आ रही हैं कि क्रिश 4 को हॉलिवुड स्टाइल में प्रेजन किया जाएगा जैसा कि आप सभी जानते हैं हॉलिवुड में इंफिनिटी वोर विश्व की सबसे बड़ी हिट सूपर हीरो वाली फिल्मानी जाती है और ठीक उसी तरह क्रिश 4 को भी भारत में उपाधी मिली है दोस्तों वहीं अगर सूपर हीरो वाली बात करें तो सूपर हीरो वाली बात सिर्फ और सिर्फ रितिक रोशन में ही देखने को मिलती है क्योंकि उनकी इमेज ग्रीस के गौड जैसी है चाहे वो कदकाठी हो या उनका लुक्स हो अगर आप उनको ध्यान से देखते हो तो उनमें ग्रीस के गौड जैसी चवी दिखाई देती है और शायद यही वज़े है कि भारत की जनता उनको सूपर हीरो वाली इमेज में स्विकार कर पाती है बॉलिवुड में बहुत सारे एक्टर हैं शायद लेकिन उनमें वो बात नहीं जिसकी वज़े से जनता उनको सूपर हीरो वाली इमेज में स्विकार नहीं कर पाती है वैसे दोस्तो आज भी भारत देश हीरोईजम में बिलीव रखता है और वैसे भी रृतिक रोशन बहुत महनती एक्टर हैं वो अपनी हर फिल्म में महनत करते हैं चाहे वो गुजारी शो या जोधा अकबर मतलब वो अपने अभीने के दम पर अपने नए कैरेक्टर की अभधारना को हमेशा प्रूफ करते हैं और दोस्तों उनका अपना एक अलग अंदाज है अभीने करने का मतलब कि उनकी अपनी एक अलग ही अभीने शैली है वहीं दोस्तों अगर बात करें फिल्म को शुरू होने में देरी क्यों हो गई दरसल इसकी वज़य ये है कि रितिक रोशन के फादर यानि कि राकेश रोशन की तब्यत खराब हो गई थी जिसकी वज़य से फिल्म शुरूर नहीं हो पाई वहीं आपको बता दू कि क्रिश फोर में रितिक रोशन के अपोजिट कृति सैनन को देखा जा सकता है वहीं अगर फिल्म की कहानी की बात करें तो बताया जा रहा है कि इस बात क्रिश फोर और क्रिश फाइफ की कहानी किसी इंडियन गोड से इंस्पाइड होने वाली है और दोस्तों ये भी माना जा रहा है कि क्रिश फोर की शूटिंग 2020 तक कम्प्लीट कर ली जाएगी अब आप मुझे कॉमेंट सेक्शन में बताईए कि क्रिश फोर की कहानी आखिर किस इंडियन गोड से इंस्पाइड होने वाली है आपको क्या लगता है आप अपना जवाब मुझे कॉमेंट सेक्शन में दीजे और हमेशा की तरह हमारी वीटियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूले और देखते रहे हमारा चैनल पॉलिक्राद स्टूडियोज क्रिश फोर की एक्रिस का हुआ खलासा नमस्कार दोस्तों मैं गरिमा और आप सभी का स्वागत करती हूँ हमारे चैनल बॉलिक्राद स्टूडियोज की एक और नई वीडियो में दोस्तों इन दिनों बॉले वुड की कई बड़ी फिल्मों को लेकर जबरदस चरचान है वहीं इसी बीच भारत की सबसे सफल सूपर हीरो फिल्म यानि क्रिश की चोथी सीक्वल क्रिश फोर जबरदस सुर्ख्यों में आ गई है और जिसकी बज़े है इस फिल्म की हिरोईन दोस्तों बीते काफी दिनों से खबरे आ रही थी कि क्रिश फोर की हिरोईन फाइनल हो गई है और ये एक्ट्रिस है क्रिटी सैनन उन्हें कई बार राकेश रोशन की दफ्तर के चकर काटते देखा गया था और जिसके बार खबरे आई कि वो क्रिश फोर में रोल पाने के लिए काफी कोशिशे कर रही है वहीं अब जो खबर सामने आई है वो वाकई चोगाने वाली है दरसल हाल ही में एक्ट्रिस क्रिटी सैनन ने क्रिश फोर को लेकर चल रही खबरों पर बात की उन्होंने बताया कि वो इस फिल्म का हिसा नहीं है जी हाँ, ना ही उन्हें फिल्म के लिए एप्रोच किया गया और ना ही उन्होंने राकेश रोशन के दफ्तर के चपकर काटे दरसल जिस बिल्डिंग में राकेश रोशन का ओफिस है उसी building में एक talent management firm भी है और कृती इसी firm में किसी काम से कहीं बार जा चुकी है और जिसके बाद कृष फोर को लेकर अफ़ाय उली खैर ये बात तो साफ हो गई कि कृष में lead actress की जगा अब खाली है और कौन सी actress ये जगा लेगी इस पर अभी तक suspense बना हुआ है तो चलिए दोस्तों इसी बात पर हम आपको बता देते हैं इस mega budget film से जुड़ी कुछ दिल्चस्प बातें दो पार्ट में बनेगी जिहां फिल्म राकेश रोशन बाहुवली की तरह ही कृष को दो भागों में बनाने की planning कर रहे हैं यानि की क्रिशफोर और क्रिशवाई और दोनों ही फिल्में एक साथ बनेगी कैसे आया idea दोस्तों सूत्रों की माने तो राकेश रोशन को क्रिशफोर का idea तब आया जब उन्हें उनकी पत्नी ने भगवान गनेश की एक तस्वीर दिखाई जहां भगवान गनेश ने क्रिशवाली मास्क पहने थी धमाकेदार action जहां फिल्म में action scenes choreograph करने के लिए Hollywood action directors को लाया जाएगा और action के मामले में फिल्म अलग स्थर पर जाएगी पर ऐसा निर्माताओं का मानना है सूपर हिट franchise दोस्तों जैसा कि आप सभी जानते हैं क्रिश क्रिश 3 दोनों ही फिल्म में सूपर हिट रही है और कमाई के मामले में बॉक्स ओफिस पर धमाका किया है तो लिहाज़ा क्रिश 4 को और भी पड़े इस्तर पर बनाने के लिए तेयारी की जा रही है पोस्पोन हो सकती है फिल्म जी हाँ फिल्हाल फिल्म की स्क्रिप्ट पर काम चल रहा है और जिसके बाद प्री प्रोडक्शन पर काम किया जाएगा और आपको बताना चाहेंगे कि फिल्म में VFX का काफी इस्तेमाल होने वाला है और लिहाज़ा फिल्म पॉस्पॉन हो सकती है क्रिश फैंचाइजी के नरदेशक राकेश रोशन का मानना है कि फिलहाल भारत में लोग फिल्मील सूपर हिरो की फिल्म नहीं देखेंगे और वो इसलिए क्रिश फोर को हिरोईन केंदरित फिल्म नहीं बना सकते क्योंकि फैंस को वो पसंद नहीं आएगी रिलीज डेट दोस्तो रितिक रोशन अस्टाड़ ये फिल्म 2020 क्रिस्मस पर रिलीज होने वाली है और अभी तक फिल्म के बाकी कास्ट का नाम सामने नहीं आया है लेकिन रिपोर्ट्स की माने तो क्रिश फोर में रितिक के साथ प्रियंका जोपड़ा की जोड़ी दिख सकती है तो दोस्तो आज की वीडियो में बस इतना ही अगर आपका इस वीडियो के रिगार्डिंग कोई भी सवाल हो या बॉलिवुड की कोई भी जानकारी से आप रूबरू होना चाहते हैं तो आप मुझे कॉमेंट सेक्षन में कॉमेंट जरूर करें साथ ही वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें और देखते रहे हमारा चैनल बॉलिग्राद स्टूडियोंस क्रिश फोर में विल्लन के रूप में किसको कास्ट किया जा रहा है सूपर हीरो वाली फिल्मों का आइडिया कहां से आता है कौन बनता है इनकी इंस्पिरेशन नमस्कार दोस्तों मैं गरिमा सिंग और आप सभी का स्वागत करती हूँ हमारे चैनल बॉलिग्राद स्टूडियोंस की एक और नई वीटियों में दोस्तों क्रिश फ्रेंचाइजी की मच अवेटिट फिल्म क्रिश फोर और फाइफ का जब से राकेश रोशन ने ऐलान किया है सभी लोग फिल्म को लेकर काफी ज़्यादा बेसबर है और सबसे ज़्यादा एकसाइटिड तो इस बात को लेकर है कि इस बार क्रिश फोर में विलिन का रोल कौन प्ले करने वाला है वैसे आपको बता दे कि बॉलिवुड में चल रहे ट्रेंड के मुदाबिक इस बार क्रिश फोर में विलिन के रूप में साउथ के सूपरस्टार को कास्ट किया जा सकता है क्योंकि सल्मान खान की अगर हम फिल्मों को देखे जो ब्लॉग बस्टर रही है यानि की वांटेड दबंग उनमें हमने विलन के रूप में साउथ के सूपरस्टार को ही देखा है और वैसे भी राकेश रोशन का कॉम्पेटीशन हमेशा ही बॉलिवुड की खान तिकडी से रहा है यानि की आमिर खान, शारुक खान और सल्मान खान और इसी के साथ राकेश रोशन हमेशा ही अपने दर्शकों को कुछ बहतर देना चाहते हैं कुछ इंट्रेस्टिंग देना चाहते हैं जिससे की उनका कनेक्शन उनसे बना रहे वही इस बार फिल्म से नवाजुदीन सिद्धिकी का भी नाम जोड़ा जा रहा है क्योंकि नवास में अपने बॉलिवुड करियर में अपनी एक्टिंग के जरी एक अलग ही मुकाम हासिल किया है और किक में उनके द्वारा निभाए गए विलिन की रोल की तारीफे तो लोग आज तक करते है लेकिन इन सभी फिल्मों का आइडिया यानि कि सूपर हीरो वाली फिल्मों का आइडिया कहां से आता है कौन बनता है इनकी इंस्पिरेशन तो आज मैं आपको इस वीडियो में ऐसे पांच रियल सूपर हीरो के बारे में बताऊंगी जिनके बारे में जानना आपके लिए बेहत जरूरी है जो बनते हैं इन सूपर हीरो वाले फिल्मों के लिए इंस्पिरेशन तो सबसे पहले जिसकी मैं बात करने वाली हूँ वो है राधा कृष्णन वेलू दोस्तों इन्हें मिस्टर टीत के नाम से भी जाना जाता है और इनके दात ही इनको रियल सूपर हीरो का खिताब दिलाते हैं क्योंकि ये महज अपने दातों की वज़े से एक भारी भरकम ट्रेन को खीच सकते हैं जिसके लिए इनको कही सारे अवार्ड से भी नवाजा गया है इनफेक्ट गिनीज बुक ओफ वर्ल्ड रिकॉर्ड के मताबिक वेलू ने 2008 में 206 टन वजन की ट्रेन को 13 फीट तक ही जा था वही जिस सूपर हीरो के बारे में अब मैं बात करने वाली हूँ वो है माइकल टिलीटो जिनने मिस्टर इटर के नाम से भी जाना जाता है दोस्तों इनके पेट की मोटाई एक औसत आदमी के पेट की मोटाई से दोगनी है इनकी पाचन शक्ति इतनी अद्बुत है कि ये ग्लास प्लास्टिक तो इस तरह से पचा लेते हैं जैसे कोई आम इंसान प्यास लगने पर पानी पीता है और सिर्फ इतना ही नहीं इसी के साथ अब ये साइकल, एरोप्लेन और टीवी तक पचा लेते हैं जिसकी लोग कल्पना भी नहीं कर सकते इस लिस्ट में अब जो अगला नाम है वो है कैल्विन रिचर्ड सन का जिनको लॉर्ण विस्पर के नाम से भी जाना जाता है जी हाँ, इनके पास एक ऐसी अद्बुच शक्ती है जिसके जरीए ये जंगलों के खूनकार जानवरों से बातचीत कर सकते हैं यानि की शेर चीता जिनसे आम इंसान दूर रहकर भी इतना जादा डरते हैं ये उनके बेहद करीब जाकर उनसे बातचीत करते हैं और सिर्फ बातचीती नहीं उनके साथ खेलते भी हैं और इस बात पर लोगों को विश्वास तक नहीं होता दोस्तो लोगों के पास आखे होती हैं और आखे होने के बावजूद भी वो अकसर दोगा खा जाते हैं लेकिन रियल जिंदगी में एक ऐसा रियल सूपर हीरो है जिसको The Man Who Can See With Sound के नाम से भी जाना जाता है इनका नाम है Ben Underwood दोस्तो रेटीना कैंसर की वज़े से तीन साल की उम्र में ही इस बच्चे की आखे निकाल ली गई जिसके बाद इस बच्चे ने हार नहीं मानी अपनी इस कमजोरी को अपनी ताकत बना कर एक रियल सूपर हीरो का खिताब हासिल किया आसपास की चीजों की आवाज के जरिये समझने की कोशिश की और इस महारत को हासिल किया और आज ये बच्चा अपनी जिंदिगी एक आम इंसान की तरह ही जी रहा है वहीं दोस्तों कुमकरन को तो आप सभी जानते होंगे जो केवल सिर्फ और सिर्फ सोने के लिए जाने जाते हैं और in fact हमारे परिवार वाले भी कई बार हमें कहते हैं कि जब हम गहरी नीन में होते हैं कि देखो किस तरह से सो रहा है जैसे कुमकरन की नीन सो रहा हो इसको कोई फरकी नहीं पड़ता कि देश समाज में क्या हो रहा है इसके पास कोई मरा पड़ा रहे इसको तो बनग भी नहीं लगने वाली आपको बता दू कि रियल जिन्दगी में भी एक ऐसा इंसान है जो 1973 साल से अब तक एक बार भी नहीं सोया जो 64 साल के हैं और वियतनाम शहर में रहते हैं जिनका नाम है थाई जी दोस्तों ये इंसान साल 1973 से आज तक एक बार भी सोय नहीं है In fact कई साइन्टिस्ट ने इनके उपर रिसर्च भी की कि आखिर इसके पीछे का रीजन क्या है लेकिन कोई भी इस रीजन को पता नहीं कर पाया कि आखिर इनके अंदर ऐसा क्या है जो ये आज तक नहीं सोय और इसके बावजूद भी इनके शरील में उसका कोई बुरा प्रभाव नहीं पड़ा तो दोस्तों ऐसे रियल हीरोस सच में होते हैं जिनकी इंस्पिरेशन लेकर ये फिल्में बनाई जाती हैं जिसमें हमें सूपर हीरो देखने को मिलते हैं वैसे अगर आप किसी ऐसे शक्स को जानते हैं जो रियल में एक रियल सूपर हीरो है तो प्लीज मुझे कमेंट करके जरूर बताएं और अगर आप कोई कंटेंट बेस वीडियो मुझे सज़ेस्ट करना चाहते हैं तो वो भी कमेंट करके जरूर बताएं हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में उसे जरूर शामिल करेंगे और अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और रेड बेल आइकन को दबाना बिलकुल मत भूलिएगा ताकि जल्द से जल्द आपको हमारे चैनल की नई अपडेट्स मिलती रहें और इस वीडियो को भी लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा तब तक के लिए देखते रहें हमारा चैनल बॉलिग्राद स्टूरियोज क्रिश 4 के ट्रेलर में नया क्या देखने को मिलेगा और क्रिश 5 क्या क्रिश सिरीज की आखरी फिल्म होगी नमस्कार दोस्तो मैं गरिमा सिंग और आप सभी का दिल से स्वागत है हमारे चैनल बॉलिग्राद स्टूरियोज की एक और नई वीडियो में दोस्तो निर्माता निर्देशक राकेश रोशन की क्रिश 4 की शूटिंग 2019 में शुरू होनी है काफी दिनों से चल रही इन खबरों के बाद बताया जा रहा है कि फिल्म की स्टार कास्ट में कुछ ट्विस्ट होगा सूत्रों की माने तो नई कहानी के प्लॉट में प्रियंका चोपड़ा के अलावा दो हिरोईनों के लिए जगा बनी है पहले फिल्म में काट्रीना कैफ के होने की भी खबरे थी लेकिन अभी कुछ फाइनल नहीं है सूत्र बताते हैं कि पिछले कुछ समय में राकेश रोशन कहीं नई लड़कियों से मिले है वो किसी फ्रेश चेहरे के साथ एक स्थापिच चेहरे को लेना चाहते हैं इनमें यामी गोतम भूमी पैडनेकर और क्रेटिस सेनन भी रितिक रोशन की हिरोईन बनने की रेस में शामिल है जानकारों के अनुसार ऐसे में अब रितिक रोशन के सामने अगले साल समस्या सकती है कि होम प्रोड़क्शन के लिए कब समय निकाले राकेश रोशन उन्हें क्रिश 4 के लिए तयार रहने का निर्देश दे चुके हैं 2019 में वो किसी भी दिन शूटिंग शुरू करने की गोशना कर सकते हैं इस बात को कोई नहीं जुटला सकता कि पहला मुकमल इंडियन सूपर हीरो लाने वाले कोई थे तो राकेश रोशन उन्होंने 2003 में कोई मिल गया से ये शुरुवात की थी बाद में इनकी दो सीक्वल फिल्में क्रिश और क्रिश 3 आई सबसे पहली फिल्म रोहित नाम के लड़की की कहानी थी जो उम्र में बड़ा हो जाता है लेकिन उसका दिमाग बच्चे जैसा ही रहता है और इस वज़े से उसे सब सताते हैं लेकिन एक दिन एक एलियन धर्ती पर आता है जादू वो जादू रोहित को असीम शक्तियां दे कर जाता है दूसरी और तीसरी फिल्म रोहित के बेटे के बारे में होती है च्योंकि रोहित की मा क्रिशन की भग्ध होती है और रोहित को शक्तियां देने वाले एलियन जादू का रंग भी नीला होता है इसलिए उसका नाम रखा जाता है क्रिशना अपने पिता की तरह उसमें भी असीन शक्तियां होती है और जब वो मास्क पहन कर लोगों की मदद करने उतरता है तो कहलाता है क्रिश इसी क्रिश सिरीज में ताजी हलचल हो रही है डिरेक्टर राकेश रोशन ने गोशना कर दी है कि वो एक साथ दो फिल्में बनाने जा रहे है क्रिश 4 और क्रिश 5 तो आपको बताते हैं कि इन दोनों फिल्मों में हमें क्या देखने को मिलने वाला है दोस्तो नवाजुदिन सिर्दी की भी इन फिल्मों में दिख सकते हैं कुछ रिपोर्ट्स में ऐसा कहा गया है अगर उनकी कास्टिंग फाइनल है तो अभी तै नहीं कि किस रोल में वो दिखेंगे चुकि सल्मान खान की किक में वो विलन बने थे तो लगाने वाले कयास लगाएंगे कि विलन के रोल में ही नवाजुदिन सिर्दी की इस फिल्म में भी नज़र आएंगे लेकिन अभी पुष्टी नहीं हुई है राकेश रोशन इन दोनों ही फिल्मों को एक साथ बनाएंगे जैसे अनुरा कश्यप ने गैंक्स ओफ वौसेपुर बनाई और दो पार्ट में रिलीस की डायरेक्टर, राइटर, राकेश रोशन अपनी दोनों कृश फिल्मों के साथ कुछ ऐसा ही करना चाहेंगे इन फिल्मों में सूपर हीरो के रूप में दिखने जा रहे रितिक रोशन के कॉस्ट्यूम डिजाइनर और स्टाइलिस्ट गैविन मिगन हो सकते हैं इन्होंने ही कृश थ्री में कंगना के किरदार काया के कपडे डिजाइन किये थे जो रबर लेटेक्स से बनाए गए थे इन दोनों फिल्मों के स्टन्ट और स्पेशल इफेक्ट्स के लिए इंटरनेशनल क्रू बुला जाएंगे देखना होगा कि राकेश किन हॉलिवुड फिल्मों के क्रू लेते हैं क्योंकि कृश थ्री के विएफेक्स तो उन्होंने शारुख खान की कंपनी रेड चिली से बनवाए थे बताया जाता है कि अगली दोनों फिल्मों में एक नई एक्ट्रेस की एंटरी होगी इससे पहले क्रिश सिरीज की फिल्मों में प्रिती जिंटा और प्रियंका चोपड़ा जैसी फीमेल लीड रही है अब की कहानी क्रिश के बेटे से शुरू होगी तो उसके लिए किसी नई हिरोईन को लिया जाएगा चुकि दो फिल्में एक साथ बन रही है तो सिरीज की बाकी फिल्मों के उलट कहीं नए चेहरे इसमें नजर आएंगे क्रिश 4 की रिलीज डेट की घोशना राकेश रोशन ने कर दी है वो 2020 की क्रिसमस पर इसे रिलीज करने का टार्गेट लेकर चल रहे है लेकिन ये डिपेंड करेगा कि तब किसी और सूपरस्टार की फिल्म तो रिलीज नहीं होगी या ये कि क्या तब तक उनकी फिल्म बन जाएगी अभी दोनों फिल्मों की स्क्रिप्ट लिखी जा रही है सिरीज की पिछली फिल्मों की राइटिंग टीम में हनी इरानी, रॉबिन बट, राकेश रोशन, सचिद भॉमिक, संजे मासूम, आकरश खुराना जैसे लोग रहे हैं लेकिन इस बार स्टोरी, स्क्रीन प्ले और डायलोग्स किसके होंगे ये अभी पता नहीं चला है लेकिन आप फिल्म को लेकर कितना एक्साइटेर हैं नीचे कॉमेंट सेक्शन में जरूर बताएं ये वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक और शेयर जरूर कीजेगा और देखते रहे हमारा चैनल बॉलिग रादिस टूर